Of it is ratio of किसका, sorry it is a ratio, ratio बोल रहा हूं। अगर मैं इसके अब इसको सॉल्व करना चाहूं तो वो बात हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर पहले। ऑलरेडी मैंने वीडियो में आप सभी को स्ट्रेस ऑलरेडी बताया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो प्लीज जाके वो वीडियो देखो, तो ये चीजें यहाँ ज्यादा अच्छे से क्लियर होगी। इस वीडियो के अंदर गाइस हम देखने वाला है टाइप्स ऑफ स्ट्रेस। तो टाइप्स ऑफ स्ट्रेस के अंदर there are total three types of stress. First is tensile stress, second is volume stress and last is shearing stress. देखो गाइस, ये सब चीजें बताने से पहले पहले ये बता देता हूं कि हमारा पूरा का पूरा फिजिक्स टू, पूरा का पूरा केमिस्ट्री एंड मैथ टू ये हमारे दूसरे चैनल पे आ रहा है जिसका नाम है प्रदीप गिरी इलेवन ट्वेल्थ अकेडमी। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और उसी के आगे पीछे ऊपर नीचे कुछ दिया होगा इंस्टाग्राम का, उसको भी जाके फॉलो कर लेना भाई। <laughs> तो चलो स्टार्ट करते हैं टेंसाइल स्ट्रेस। टेंसाइल स्ट्रेस क्या होता है भाई? अगर हम रॉड के ऊपर, अगर हम रॉड के ऊपर फोर्स लगा रहे हैं, फोर्स लगाने के कारण उसके ऊपर जो स्ट्रेस क्रिएट हो रहा है और उस स्ट्रेस के कारण उसका लेंथ क्या हो जा रहा है, चेंज हो जा रहा है। जैसे एग्जांपल अगर मैं लूं कि अगर ये, ये हमारा रॉड है, इसके ऊपर मैंने फोर्स लगाया हो, फोर्स लगाने के कारण इसके ऊपर एक स्ट्रेस क्रिएट हुआ जिसके कारण इसका लेंथ क्या हो गया, चेंज हो गया। तो फटाक से खड़े होकर बोल देना भाई ये टेंसाइल स्ट्रेस है। क्या है? Tensile stress. Stress produce by deforming force. Deforming force मतलब जिसके कारण चीजें चेंज हो रही है। Acting along the length of a body और अ रॉड, जिसके कारण अगर मैं किसी के ऊपर फोर्स लगा रहा हूं, फोर्स लगाने के कारण उसके ऊपर स्ट्रेस क्रिएट हो रहा है और स्ट्रेस क्रिएट होने के कारण उसका जो लेंथ था बॉडी का, बॉडी का लेंथ था वो क्या हो गया, चेंज हो गया। तो मैं इसको क्या बोलूंगा, टेंसाइल स्ट्रेस और लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस। ओके, हाँ, टेंसाइल स्ट्रेस को लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस भी बोलते हैं। अब देखो force per unit area, restoring force per unit area, इसी का फॉर्मूला है और यही चीज है। फोर्स लगाने के बाद एरिया क्या हो गया, चेंज हो गया। अब कंप्रेसिव स्ट्रेस, भाई नाम में ही काम छिपा हुआ है, नाम में ही काम। रॉड है, दोनों को इक्वली मैंने दोनों साइड से क्या किया, पुश किया। पुश करने के कारण उसका लेंथ क्या हो जाएगा, उसका लेंथ डिक्रीज हो जाएगा। When rod is pushed at two end with equal and opposite forces, दोनों साइड से मैं क्या कर रहा हूं, इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगा रहा हूं, जिसके कारण उसका लेंथ क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। और लेंथ डिक्रीज हो गया दोनों साइड से इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस लगाने के कारण, तो भाई आंख बंद करके बोल देना कि ये जो फोर्स लगा है इसके कारण जो स्ट्रेस क्रिएट हुआ है ना वो कंप्रेसिव स्ट्रेस है। कौन सा स्ट्रेस है, कंप्रेसिव स्ट्रेस। और same formula, first force, force per unit area, force लगाने के कारण एरिया क्या हो गया, चेंज हो गया, कंप्रेस हो गया। इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस जब हमने रॉड के ऊपर अप्लाई किया तो उसका लेंथ क्या हो गया, डिक्रीज हो गया, तो हम उसको बोलेंगे कंप्रेसिव स्ट्रेस। ओके, सेम। अब चलते हैं आगे, वॉल्यूम स्ट्रेस बहुत सिंपल है। When a deforming force acting on the body produce change in volume, अगर मैं किसी एक्स वाई जेड किसी बॉडी पे, मैं किसी बॉडी पे अगर फोर्स लगा रहा हूं, ये डिफॉर्मिंग फोर्स मतलब क्या होता है, जिसके कारण डायमेंशन चेंज होता है उसको डिफॉर्मिंग फोर्स बोलते हैं। तो अगर मैं किसी भी एक्स वाई जेड ऑब्जेक्ट पे, बॉडी पे अगर मैं क्या कर रहा हूं, डिफॉर्मिंग फोर्स लगा रहा हूं, जिसके कारण उसका वॉल्यूम चेंज हो रहा है, मतलब लेंथ ब्रेथ हाइट ये चेंज हो जा रहा है, तो हम उसको आग बंद करके बोल देंगे भाई ये क्या है, वॉल्यूम स्ट्रेस है। समझ लो ये पहले इतना बड़ा था, अब इतना बड़ा हो गया, वॉल्यूम चेंज हो गया ना। Deforming force acting on the body produce change in its volume, volume में चेंजेस हो गया, तो stress is called volume stress. ऐसा स्ट्रेस को क्या करेंगे, वॉल्यूम, वॉल्यूम स्ट्रेस बोलेंगे। तो भाई फोर्स अप्लाई किया जिसके कारण एरिया क्या हो गया, उसका चेंज हो गया। तो सेम देखो फॉर्मूला हर जगह सेम है, बट याद रखना जो चीजें मैंने बताई है कि जो हमारा पहला टेंसाइल स्ट्रेस था, tensile stress related to length, then इसका volume stress related to volume. Okay, अब आते हैं गाइस सबसे इंपॉर्टेंट, और थोड़े बहुत बच्चे इसके अंदर ज्यादा कंफ्यूज होते हैं, थोड़ा इसको मैं क्लियर कर दूंगा, पहले इधर बता देता हूं, फिर ये पॉइंट मैं आपको बताऊंगा। ये मान लो एक कोई भी बॉक्स है, रेक्टेंगुलर नहीं स्क्वायर भी नहीं बोल सकता है ये, मान लो एक्स वाई जेड कोई फिगर है, इसको मैंने क्या किया, मैंने नीचे से नहीं ऊपर से मैंने फोर्स लगाया, यहां से, यहां से। अब यहां से जो फोर्स लगाया इसको टेंजेंशियल फोर्स बोलेंगे। कौन सा फोर्स, टेंजेंशियल फोर्स। और फोर्स लगाने के कारण इसका बॉटम वैसे का वैसा ही है, पर ऊपर का जो पार्ट था ना, यहां से यहां था, ये वो यहां आ गया। ओके, यहां थोड़ा मैं ऐसे, यहां मैंने टेंजेंशियल फोर्स लगाया, टेंजेंशियल फोर्स लगाने के कारण ये जो पार्ट है ना वो यहां से यहां आ गया। अब ये तो आया, ये जितना आगे आया उतना ये वाला पार्ट भी अपने आप आगे आ गया। अब इससे आपको एक चीज समझ रहा होगा कि जो इसका शेप चेंज हुआ है पर साइज जैसे का तैसा ही है, जितना, जितना ये आगे आया है उतना आगे ये आ गया। तो जैसा पहले था, जितना इसका साइज पहले था, शेप चेंज हो गया, शेप अभी ऐसा हो गया, पर साइज जितना पहले था उतना ही था, क्योंकि जितना ये आगे आया है उतना ये आगे आ गया है। तो यहां जब हमने टेंजेंशियल फोर्स लगाया पर यूनिट एरिया पे, तो इसका क्या हो गया, इसका ध्यान से सुनना, इसका जो शेप है वो शेप चेंज हुआ है, साइज वैसे का वैसा ही उतना ही साइज है जितना पहले था उस साइज में चेंजेस, शेप में चेंजेस हो गया, पहले ऐसा था अब कैसा हो गया, ऐसा हो गया। क्लियर? तो इसमें हमने कौन सा फोर्स लगाया है, हमने टेंजेंशियल फोर्स लगाया। तो tangential force per unit area is called shearing stress. और इसके अंदर क्या होता है कि हम टेंजेंशियल फोर्स लगाते हैं, जिसके कारण ये जो देखो ये दोनों पैरेलल होते हैं, दोनों क्या होते हैं पैरेलल, और इसके अंदर बॉटम पे कोई चेंजेस नहीं आता, बस अपर साइड पे क्या होता है चेंजेस आता है, और जितना चेंजेस अपर साइड पे होता है उतना ही आगे भी होता है। तो चलो अब आगे चलते हैं, इसको मैं ये करके नीचे आ जाता हूँ, ये लो, ये देखो, it is defined a tangential force per unit area, surface area, और सेम फॉर्मूला इसका भी वही होगा जो अभी तक हम लिख रहे थे, ये वाला, ये कहा गया, हाँ ये ये वाला सेम, समझ में आया? बस यहाँ ये जो फोर्स लगा रहा है उसको हम क्या बोलेंगे, टेंजेंशियल फोर्स, क्योंकि ऊपर साइड ये है। तो यहाँ देखो चेंजेस कितना हो रहा है, डेल्टा एल कितना चेंज हुआ, डेल्टा एल, जितना यहाँ आगे गया है उतना ही आगे यहाँ आ जाएगा, समझ में आया? तो ये देखो, तो इसका शेप चेंज हो गया पर साइज वैसे का वैसा है। This force produce change in the shape, shape without changing its size, size वैसे का वैसा ही है। Tangential force is parallel to top and bottom of the surface of the block. अभी ऑलरेडी मैं बताया both surface are parallel to each other, ऊपर और नीचे वाला दोनों एक दूसरे से क्या है, पैरेलल है। और गाइस ऑलरेडी मैंने यहां बताया कि टेंजेंशियल फोर्स पर यूनिट एरिया, यही इसका डेफिनेशन है। और टेंजेंशियल फोर्स क्यों, क्योंकि टॉप पार्ट पे एक जगह फोर्स लगाया जा रहा है और इसीलिए इसको क्या बोला है हमने, टेंजेंशियल फोर्स। ओके, तो गाइस यहाँ पूरा आपका पार्ट, पूरा का पूरा पार्ट खत्म हो गया। यहाँ मैंने आपको टेंसाइल स्ट्रेस भी बताया, देन इसके बाद वॉल्यूम स्ट्रेस भी बताया, शेयरिंग स्ट्रेस भी बताया, और टेंसाइल स्ट्रेस के अंदर जो कंप्रेसिव स्ट्रेस था वो भी बताया मैंने, वॉल्यूम स्ट्रेस भी बताया, शेयरिंग स्ट्रेस भी बताया। तो चीजें पूरी क्लियर हो गई। बस आपको क्या करना है, अच्छे से पढ़ना है। एंड ऑलरेडी आपके सामने, आपके आंखों के सामने सब चीजें पढ़ी है, इसको एक बार लिख लो और इसको लर्न कर लो। जो भी करना है वैसे लर्न करने जैसा भी कुछ नहीं, आपको दिमाग में अगर हो गया तो आप खुद से चीजों को लिख सकते हैं। सो गाइस स्ट्रेस तक का पार्ट हमने खत्म कर दिया था। अब हम बात कर रहे हैं स्ट्रेन। तो there are total three types of strain. First is tensile strain, second is volume strain and last is shearing strain. और गाइस इतना सिंपल टॉपिक है ना कि आप फटाफट खत्म कर सकते हो। मैंने उसी टाइम आपको बताया था पहला एक एक करके। सबसे पहले हम बात करेंगे टेंसाइल स्ट्रेन की, और टेंसाइल स्ट्रेन से पहले हम बात करेंगे भाई अगर आप नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो और एक कमेंट और लाइक जरूर कर दिया करो। इससे एक मोटिवेशन आता है कि बच्चों का रिएक्शन जब मिलता है ना तो एक्शन करने में ज्यादा मजा आता है। और दूसरा पूरा का पूरा हमारा chemistry, physics two and math, Rahul sir का मैथ टू, ये हमारे दूसरे चैनल पे आ रहा है, इसका नाम Pradeep Giri eleven twelfth academy, तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में, फटाफट जाके उसको सब्सक्राइब कर दो। टेंसाइल स्ट्रेंथ, तो टेंसाइल स्ट्रेंथ मैंने अभी बताया था कि टेंसाइल, ये हमने जब हम पढ़ रहे थे, स्ट्रेस पढ़ रहे थे, तो उस समय बताया था टेंसाइल किससे रिलेट करता है, लेंथ से रिलेट करता है। टेंसाइल या तो लॉन्जिट्यूडनल जो भी बोलो, ये किससे रिलेट करता है, लेंथ से रिलेट करता है। तो चलो मैं थोड़ा बताता हूं इसके बारे में। अब मान लो ये जो लेंथ है रॉड का, ये ओरिजिनल लेंथ है, मैंने इसके ऊपर स्ट्रेस दिया जिसके कारण इसका लेंथ चेंज हो गया और इतना बड़ा हो गया। जब हम गर्म करके हैमर से मारते हैं तो उसका लेंथ लंबा हो जाता है ना, तो ये, ये जो इतना पार्ट बढ़ा है ये होगा हमारा चेंज इन लेंथ। और जब दोनों को मैं डिवाइड करूंगा तो मुझे मिलेगा टेंसाइल स्ट्रेंथ। क्या मिलेगा, टेंसाइल स्ट्रेंथ। तो इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, इसका फॉर्मूला यहां तो लिखा ही है पर मैं फिर से चलो लिख देता हूं, टेंसाइल स्ट्रेंथ।
ये ऐसा लिखते हैं, change in a length, change in a length to original length. या तो बहुत सारे जगह change in length denoted by small N and original length denoted by capital L. तो भाई सब चलेगा, आपके बुक में इस तरह से लिखा हुआ है तो आप इस तरह से लिख सकते हो, अगर इस तरह से भी लिखते हो तो कोई गलत नहीं दे सकता, बस आपको समझाना आना चाहिए और बाजू में एक डायग्राम बना दो कि चेंज इन लेंथ को आपने स्मॉल से दिया है और ओरिजिनल लेंथ को कैपिटल एल से दिया है, काम खत्म। ओके, और इसके डेफिनेशन की बात करो, डेफिनेशन यही है, change in length to original length. अगर ये आपको पता चल गया तो वॉल्यूम स्ट्रेन, पहले इतना वॉल्यूम था, जब हमने उस पर स्ट्रेस दिया तो उसका चेंज हो गया, वॉल्यूम इतना बड़ा हो गया, लेंथ मतलब कि सब उसके पूरे डायमेंशन चेंज हो गए, तो इसका भी क्या होगा, इसका भी इसका भी जो फॉर्मूला है क्या बनेगा, change in a volume to original volume, change in a volume to original volume, change in a volume to original volume, हो गया क्लियर। <laughs> क्या ही है ये, तो ये हमारा, हमारा ये वॉल्यूम था और ये जो चेंज हुआ डेल्टा वी लिखा हुआ है, तो इसको चेंज बोलते हैं, change in volume to original volume, तो उसका डेफिनेशन भी हो गया। अब shearing strength, shearing strength guys आप लोगों को पता है कि मैंने स्ट्रेस के अंदर आप सभी को बताया था, स्ट्रेस के अंदर आपको याद होगा कि इस तरह से मैंने एक शेप लिया था जिसके ऊपर मैंने ऊपर टेंसाइल स्ट्रेस लगाया था, जिसके कारण ये इस तरह से ऐसा चेंज हो गया था, याद होगा। और जितना यहां डिस्प्लेसमेंट हुआ था उतना ही यहां भी डिस्प्लेसमेंट हुआ। हमने उसके अंदर देखा था कि इसका जो शेप था वो शेप चेंज हुआ है पर साइज चेंज नहीं हुआ है। वैसे मेरा दिख रहा होगा बट मैं बता रहा हूं, इस पे मैंने धक्का दिया तो ये जितना यहां आगे गया उतना ही, तो इसका साइज उतने का उतना ही है, साइज उतने का उतना है, पर शेप चेंज हो गया है, क्योंकि पहले ये रेक्टेंगुलर था, अब क्या दिख रहा है आपको, रोम्बस की तरह दिख रहा है, बिल्कुल चेंज हो गया है, तो साइज उतना ही है, शेप चेंज हो गया, क्लियर। तो उसको हमने स्ट्रेस में देखा था, स्ट्रेस के अंदर हमने देखा था। अब देखो भाई यहाँ जितना ये एंगल चेंज हो रहा है, एकदम स्मॉल छोटा सा एंगल चेंज होता है जिसको हम लेते हैं थीटा, तो इसका क्या होगा, सेम चीज गाइस, ये था हमारा, ये था हमारा, ये जो दिया था ये ओरिजिनल लेंथ था, फिर इसका जो चेंज, ये देखो ये जो चेंज हुआ है, ये, ये हमारा ओरिजिनल लेंथ है, और ये जो चेंज हुआ इसको हम लेते हैं चेंज इन लेंथ, ये हमारा ओरिजिनल लेंथ और ये जो चेंज हुआ, इतना जो चेंज हुआ है इसको बोलते हैं हम चेंज इन लेंथ। क्या बोलेंगे, चेंज इन लेंथ। तो ये क्या हो जाएगा, इसका भी डेल्टा एल अपॉन एल, और इसके एंगल को या तो हम डायरेक्ट थीटा लेते हैं, और थीटा बहुत छोटा होता है इसलिए नियरली इक्वल टू हम क्या लेते हैं, थीटा लेते हैं। समझ में आया? तो ये पूरा ओरिजिनल लेंथ और जितना चेंज हुआ उसको चेंज इन लेंथ, तो original change in length to original length, या तो उसको डिनोट करते हैं क्योंकि उसमें एक एंगल, क्योंकि जब आगे बनता है, आगे जाता है तो कितने एंगल से आगे टिल्ड होता है वो भी हम लेते हैं, तो हम टेन थीटा लेते हैं, पर एंगल बहुत ज्यादा छोटा है इसलिए हम टेन थीटा भी ना लेके ओनली क्या लेते हैं, थीटा लेते हैं। तो शेयरिंग स्ट्रेंथ के लिए ये याद रखना, आपको काम आ सकता है न्यूमेरिकल के लिए। ओके, अब चलते हैं गाइस आगे, हुक्स लॉ। हुक्स लॉ बहुत ज्यादा सिंपल है। स्ट्रेस को जब हम स्ट्रेस directly proportional to strain. Okay, stress within elastic limit, elastic limit मतलब क्या होता है, उससे ज्यादा हम देखो हर चीजों का एक लिमिट होता है हमारा है कि चलो हम प्लास्टिक को, अगर हम हमारे पास कोई रबड़ है तो हम उसको घींच सकते हैं और जैसे हम छोड़ेंगे वो फिर से अपने ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाता है। बट जो इलास्टिक, जिसके अंदर इलास्टिक प्रॉपर्टी होती है उसको भी खींचने का एक लिमिट होता है, समझ में आया? ये नहीं कि आपकी मर्जी की भाई मैं तो कितना भी खींच सकता हूं, ऐसा नहीं, उसका भी एक लिमिट होता है, उससे ज्यादा खींचोगे तो क्या होता है, ब्रेक होता है। इसलिए क्या लिखा है, within elastic limit stress is directly proportional to strain, और इसी को हम बोलते हैं हुक्स लॉ। क्या बोलते हैं, हुक्स लॉ। अब गाइस ये जो हमारा था, मैं यहां लिखता हूं stress is directly proportional to strain, और ये हमारा क्या हो गया, हुक्स लॉ हो गया। ये जो स्ट्रेन है इसको मैं अगर डिवाइड में लाता हूं, ओके, और यहां कुछ ना कुछ कांस्टेंट है, यहां कुछ ना कुछ कांस्टेंट है, क्योंकि जब, जब मैं प्रोपोर्शनल के साइन को हटाता हूं तो दो चीजें लगती है, इक्वल और कांस्टेंट, और यहां जो कांस्टेंट यूज होता है उसको बोलते हैं मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। क्या बोलते हैं, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। तो आप ऐसा बोल सकते हो it is the ratio modulus. अगर एग्जाम में आया कि डिफाइन मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी, यहां कांस्टेंट लिखो क्योंकि यहां साइन जो है ना के नहीं होता, कांस्टेंट। ओके, तो स्ट्रेन, जब मैं स्ट्रेस स्ट्रेन को जब मैं डिवाइड में लाया तो ये प्रोपोर्शनल के जगह दो चीजें लग जाएगी, इक्वल और कांस्टेंट। एग्जाम में अगर आपको आता है डिफाइन हुक्स लॉ तो बस आप इतना ही डिफाइन करोगे, within elastic limit stress is directly proportional to strain, ये आपने कर दिया। और साथ में ये उसका डायग्राम, ये ग्राफ है, देखो जितना स्ट्रेस बढ़ रहा है उतना ही स्ट्रेन बढ़ रहा है, इसलिए जो ग्राफ है वो लाइन जो स्ट्रेट है, तो जितना स्ट्रेस बढ़ रहा है उतना ही, यहां से मैं अगर डिनोट करूंगा, जितना स्ट्रेस बढ़ रहा है उतना ही स्ट्रेन बढ़ रहा है, जितना स्ट्रेस बढ़ रहा है उतना ही, इसलिए जो लाइन एकदम स्ट्रेट लाइन है। ओके, लाइन जो, जो बनी हुई एकदम स्ट्रेट लाइन है, ये हमारा हुक्स लॉ का ग्राफ है। But guys modulus of elasticity क्या होता है? मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी भी एकदम सिंपल है कि it's the ratio of stress to strain is called, is called modulus of elasticity. मतलब इस कांस्टेंट को, इस कांस्टेंट को ही हम बोलते हैं मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। ये देखो, the modulus of elasticity of material is the ratio of, is the ratio of, is the ratio of stress to corresponding strain. तो भाई ये अगर आपने याद कर लिया ना तो आपका हुक्स लॉ भी हो गया एंड मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी भी हो गया। It is the ratio of stress to strain is called modulus of elasticity. Clear? ये देखो और ये जो कांस्टेंट है इसी कांस्टेंट को हम बोलते हैं मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। अब चलो यंग्स मॉडुलस, यंग्स मॉडुलस, अब एक एक लॉ आएगा। Young's modulus denoted by capital Y, और यंग्स मॉडुलस के लिए बस इसका फॉर्मूला याद रखने का, Young's modulus equal to longitudinal stress to longitudinal strain. It is the ratio of longitudinal stress to longitudinal strain. अब स्ट्रेस आपको फॉर्मूला पता है, फोर्स पर यूनिट एरिया और स्ट्रेन का फॉर्मूला। लॉन्जिट्यूडनल मतलब टेंसाइल, याद रखो लॉन्जिट्यूडनल मतलब ही टेंसाइल। तो टेंसाइल स्ट्रेन का फॉर्मूला क्या आता है? Change in length to original length. चलो सर यहां करके दिखाते हैं आपको, ये देखो यहां मैंने किया लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस, क्या फॉर्मूला है? Force per unit area. Longitudinal ही मतलब टेंसाइल स्ट्रेस है, फिर से बता रहा हूं, उसी का दूसरा नाम है लॉन्जिट्यूडनल, वो लेंथ से रिलेटेड है। और अगर लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेन, लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेन अभी हमने देखा, लॉन्जिट्यूडनल मतलब फिर से बता रहा हूं टेंसाइल ही, तो इसका हमने क्या देखा था? Change in length to original length. आप ऐसे भी लिख सकते हो, मैंने पहले ही बताया। अब इसको मैं थोड़ा कन्वर्ट करता हूं, फोर्स के जगह पे हम क्या लिख सकते हैं? फोर्स का क्या फॉर्मूला था? Mass into acceleration, okay, acceleration due to gravity, क्योंकि रॉड की बात कर रहे हैं हम, ऑब्जेक्ट की बात कर रहे हैं, हमने यहां इसलिए mass into acceleration due to gravity. अब एरिया, एरिया का फॉर्मूला क्या है? पाई आर स्क्वायर, ओके, ये दोनों हमने लिख दिया। अब देखो गाइस, ये मैं ऐसा कर सकता हूं क्या, ये जो डिवाइड में है ये मल्टीप्लाई में चला जाएगा, और जो मल्टीप्लाई में है वो डिवाइड में चला, मतलब ये उल्टा हो जाएगा, तो ये एल इसके पास चला जाएगा, अरे ये जो एल है ये एल इसके पास चला जाएगा, और ये जो स्मॉल है वो इसके पास चला जाएगा। तो फॉर्मूला क्या हो गया? पाई आर स्क्वायर। तो फॉर्मूला क्या हो गया? M G L upon pi R square L. और यही है हमारा यंग्स मॉडुलस, यंग्स मॉडुलस। तो यंग्स मॉडुलस अगर एग्जाम में आता है तो सबसे पहले आपको डिफाइन करना है कि Young's modulus is the ratio of longitudinal stress to longitudinal strain. और लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेस मतलब टेंसाइल स्ट्रेस, टेंसाइल स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या था? Force upon area. And longitudinal strain का फॉर्मूला क्या था? Change in length to original length, okay. फिर फोर्स हम क्या लिख सकते हैं? Mass into acceleration due to gravity हमने लिखा, और ये वाली चीजें ऊपर चली जाएगी। और एरिया का फॉर्मूला क्या है? एरिया का फॉर्मूला है pi R square. Pi R square आप सभी को पता है। एरिया का फॉर्मूला क्या होता है? एरिया का फॉर्मूला क्या होता है? ये देखो, ये, ये रॉड, रॉड की बात चल रही है ना, लॉन्जिट्यूडनल मतलब किसकी बात चल रही है? तो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन का फॉर्मूला क्या आता है?
पाई आर स्क्वायर, क्योंकि वो भी एक सर्कल होता है, पाई आर स्क्वायर। फिर ये देखो, ये बस हम उल्टा करेंगे तो ये कैपिटल एफ वाले के पास चला जाएगा, एफ वाले वैल्यू के पास चला जाएगा, और स्मॉल एल ए वाले वैल्यू के पास चला जाएगा। तो फाइनली हमारा रिजल्ट आ गया M G capital L upon pi R square L. तो भाई यहाँ चीजें हम खत्म करते हैं। अब हम जो आगे देखेंगे, आगे बहुत सारे लॉ हैं जो बहुत आराम से हो जाएगा। देखो ये लॉ किससे रिलेटेड है, लेंथ से रिलेटेड। आगे वाला जो लॉ आएगा वो आपसे वॉल्यूम से रिलेटेड, जो लास्ट वाला लॉ आएगा वो शेयरिंग स्ट्रेस से रिलेटेड, शेयरिंग स्ट्रेंथ से रिलेटेड होगा। जो आपको अगर पीछे की चीजें याद है तो ये फटाफट हो जाएगा। तो दोस्तों अब हम करने वाले बल्क मॉडुलस, और बल्क मॉडुलस का ना यार मैं बोल रहा हूँ सिंपल सी बात है ना, बस आप क्या करो कि अगर आप फॉर्मूला याद रखोगे ना आपका डेफिनेशन का भी काम हो गया। Bulk modulus denoted by K and it is a ratio of volume stress to volume strain. हो गया काम खत्म। देन इसके बाद गाइस उसका यूनिट याद कर लो, और यूनिट भी बहुत आसान है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, और इसका डायमेंशन ये आपको याद होना चाहिए। अगर मैं इसके अब इसको सॉल्व करना चाहूं तो वॉल्यूम स्ट्रेस मैंने आप सभी को बताया था जब हम कर रहे थे, वॉल्यूम स्ट्रेस इन शॉर्ट कैसे लिखते हैं हम, डीपी, एंड वॉल्यूम स्ट्रेन क्या होगा, change in a volume to original volume, change in a volume to original volume. अब गाइस ये डिवाइड में ऊपर चला जाएगा, मल्टीप्लाई में, तो ये क्या हो जाएगा, V DP upon delta V. Okay, देखो गाइस वॉल्यूम स्ट्रेस को शॉर्ट में डीपी लिखते हैं और हम volume strain change in volume to original volume, बस उसको ऊपर चेंज कर दो, हो गया ये हमारा bulk modulus and it is denoted by K. और इसका यूनिट यहां लिखा हुआ है, इसका डायमेंशन लिखा हुआ है, और ये नोट्स आपको आराम से मिल जाएगा। अब मॉड्यूलस ऑफ रिजिडिटी ये भी बहुत सिंपल है। देखो मैंने बोला कि एक सबसे पहले हमने लेंथ से रिलेटेड देखा, देन अभी वॉल्यूम से रिलेटेड देखा, अब हम देखेंगे shear stress and shear strain. Okay, simple सी बात है। अब शेयर स्ट्रेस आप याद कर लो क्या था, फोर्स अपॉन एरिया, याद है कि नहीं याद है, यही था ना। और स्ट्रेन, शेयर स्ट्रेन को आपको याद होगा कि हमने tan theta nearly equal to theta लिखा था कि हम इसका, हम इसको थीटा से भी डिनोट कर सकते हैं। तो मैंने शेयर स्ट्रेन को क्या लिखा है, थीटा लिखा। अगर मैं अब इसको करने जाऊं तो ये क्या हो जाएगा, ये सिंपल सी बात है, ये हो जाएगा F upon A theta, clear, F upon ये ए थीटा, और इसका यूनिट और इसका डायमेंशन हो गया भाई। इसका यूनिट न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, इसका डायमेंशन ये दिया है। अब compressibility, compressibility it is a reciprocal of bulk modulus. बस बल्क मॉडुलस को उल्टा कर दो, ये जो हमारा बल्क मॉडुलस हमने निकाला, ये वाला, ये वाला, ये बस इसी को उल्टा कर दो, इसी को उल्टा कर दो तो हमारा क्या निकल जाएगा, रेसिप कंप्रेसिबिलिटी। और कंप्रेसिबिलिटी का डेफिनेशन एकदम सिंपल है, it is a ratio of, it is a ratio of किसका, sorry it is a रेसिप रेशियो बोल रहा हूं, it is a reciprocal of bulk modulus. Reciprocal मतलब उल्टा, कंप्रेसिबिलिटी। ओके, और अब अगर सिंपल सी बात है कि अगर मैं बल्क मॉडल्स को उल्टा कर दे रहा हूं, बल्क मॉडल्स को उल्टा कर दे रहा हूं तो कंप्रेसिबिलिटी आ जा रही है। तो सिंपल सी बात है, इसकी यूनिट को भी क्या करना पड़ेगा, मुझे उल्टा करना पड़ेगा। समझ में आ रहा है कि नहीं? पर मैंने ऑलरेडी यहां दोनों लिखा हुआ है। अब बात करते हैं लास्ट हमारा पॉइजन रेशियो। पॉइजन रेशियो बहुत सिंपल है गाइस, इसके अंदर हाँ बस एक याद रखना पड़ेगा। पहले सबसे पहले तो definition, it is the ratio of lateral strain to longitudinal strain. It is the ratio of lateral strain to longitudinal strain. Lateral strain मतलब क्या होता है आपको ये हो, पता रहना चाहिए। लेटरल स्ट्रेन मतलब ये होता है change in a diameter to original diameter. मान लो किसी भी पाइप का पहले डायमीटर इतना बड़ा था और बाद में हमने कुछ उसको एक्स्ट्रा प्रोवाइड किया, उसका डायमीटर क्या हो गया, चेंज हो गया, या छोटा हो गया या बड़ा हो गया, तो हम उसको बोलते हैं लेटरल स्ट्रेन। तो लेटरल स्ट्रेन मतलब change in a diameter to original diameter. Okay, ये देन इसके बाद लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेन, तो आप सभी को पता है टेंसाइल स्ट्रेन पता है ना, तो change in length to original length. ये देखो बस उल्टा कर दो, डिवाइड वाला मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई वाला डिवाइड, तो हमारा काम हो गया भाई। ये देखो कैसा हो जाएगा, ये ये वाला एल चला जाएगा, ये वाला ऊपर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा बी एल और इसके पास ये आ जाएगा डी एल। और भाई ये जो पॉइजन रेशियो हो रहा है ना, इसको कोई भी यूनिट और कोई भी डायमेंशन नहीं है, डायमेंशन लेस क्वांटिटी है, जिसका नाम पॉइजन रेशियो। लेटरल स्ट्रेन कभी कभी डिफाइन करने के लिए भी मेरे दोस्त आता है, तो आराम से डिफाइन कर देना कि it lateral strain, only lateral strain की बात कर रहा हूं, it is the ratio of change in diameter to original diameter. और लॉन्जिट्यूडनल स्ट्रेन तो आपको सर ने बताया ही है, बट पॉइजन रेशियो आया तो आप क्या कैसे डिफाइन करोगे, it is the ratio of lateral strain to longitudinal strain. तो भाई पूरी चीजें मैंने बता दी। यहां आज का टॉपिक एंड करता हूं क्योंकि अब बहुत कम ही चीज बचा हुआ है, अब एक दो टॉपिक और बचा और ये भी चैप्टर खत्म हो जाएगा, और इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर फोर। और चैप्टर नंबर फोर जिस दिन खत्म हो, बस अपने फिजिक्स वन का एक ही चैप्टर बचा रहेगा। सो भाई हम स्टार्ट करने वाले स्ट्रेस स्ट्रेन का इसके बारे में मैंने बहुत ज्यादा हाई फैला के रखा है, बहुत हार्ड टॉपिक है, ऐसा वैसा भाई कुछ भी नहीं है, लप्पू सा टॉपिक है, फटाक से खत्म हो जाएगा, आप सोचोगे भी नहीं कि इतने जल्दी कैसे खत्म हो गया। बहुत सिंपल है। देखो इस ये इसमें है क्या, इसके अंदर क्या है, इसके अंदर है क्या, तो मैं आपको बताऊंगा। बहुत सिंपल है गाइस। कैसे, अगर आपने टॉपिक को चीजें बहुत अच्छे समझ लिया तो भाई अपने ओवन पॉइंट्स में खुद भी लिख सकते हैं, खुद से बना के। आप इलेवेंथ स्टैंडर्ड में हो, समझ में आ रहा है, कोई फर्स्ट सेकंड स्टैंडर्ड में नहीं हो। और गाइस दूसरी बात, अपना पूरा फिजिक्स केमिस्ट्री टू, पूरा फिजिक्स नहीं, एक फिजिक्स इस पे आ रहा है, फिजिक्स टू पूरा का पूरा केमिस्ट्री टू, मैथ टू, ये हमारे दूसरे चैनल पे आ रहा है जो राहुल सर का मैथ टू है, वो प्रदीप गिरी इलेवन ट्वेल्थ अकेडमी, तो फटाफट जाके उसको भी सब्सक्राइब कर लो। तो चलो बात करते हैं इसके अंदर है क्या। इसके अंदर क्या है कि मैंने एक वायर लिया हुआ है।
इस वायर इस वायर को मैंने क्या किया, मैंने ऊपर कहीं बांध के रखा हुआ है। अब मैं क्या कर रहा हूं, इस वायर के अंदर मेरे अंदर मस्ती वेट अटैच कर रहा हूं। जैसे ही मैंने वेट अटैच किया, वेट अटैच करते जा रहा हूं तो इस वायर में मुझे कुछ चेंजेस दिखाई देगा, और और मैं वेट अटैच करते जाऊंगा, अटैच करते जाऊंगा तो मुझे और कुछ चेंजेस दिखाई देगा। और एक टाइम ऐसा होगा कि भाई ये चेंज होने लायक ही नहीं रहेगा, मतलब क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। सही बात है। जैसे गाइस अगर आपको घर में ही समझना है तो आपके घर में अगर कोई रबड़ बैंड होगा तो उसको पहले खींचो, थोड़ा सा खींचो, खींचने के बाद छोड़ो, देखो फिर से वो अपने ओरिजिनल पोजीशन में आ जाएगा। क्यों ओरिजिनल पोजीशन में आ रहा है? क्योंकि गाइस उसके अंदर इलास्टिक प्रॉपर्टी है, अभी भी उसके अंदर कौन सी प्रॉपर्टी, इलास्टिक प्रॉपर्टी। और उसको खींचो, एक जगह आप ऐसा खींचोगे अगर आप उसको छोड़ोगे फिर वो अपने ओरिजिनल प्रॉपर्टी में नहीं आती, क्योंकि अब इलास्टिक प्रॉपर्टी से उसके अंदर जो चेंजेस हो गया वो प्लास्टिक प्रॉपर्टी में चेंजेस हो गया, प्लास्टिसिटी आ गई है। कौन सी? प्लास्टिसिटी आ गई है। और प्लास्टिसिटी आने के कारण जैसा पहले था वैसे वापस नहीं बन पा रहा है। पर मैं अभी भी नहीं रुका, मैंने प्लास्टिसिटी बनने के बाद भी फिर से और खींचा, फिर इसके बाद नहीं यार वो खींचने लायक नहीं रहा। क्यों नहीं रहा? क्योंकि बीच में ब्रेकिंग पॉइंट आ गया और दो पार्ट में वो ब्रेक हो गया। तो भाई इस तरह से वायर के अंदर भी होता है, ये आप घर में देख कर सकते हो। और प्लीज ये मैं देखना चाहूंगा कि कितने लोग देख रहे हैं अभी वीडियो। ये जितने लोग करेंगे ना, मुझे ना इसका एक वीडियो निकाल के मेरे इंस्टाग्राम पे भेजेंगे, मैं देखना चाहता हूँ कितने लोग सीरियस से भेजते हैं, मुझे देखूंगा कितने लोग भेज रहे हैं। तो भाई ये देखो, और जितने लोग भेजेंगे ना उनको मैं रिप्लाई जरूर दूंगा। तो भाई देखो ये हमने वायर में वेट वेट अटैच किया, तो पहला जो वेट अटैच किया तो जो पहली चीज मुझे दिखेगी, देखो ओ से लेके ए तक ये जो दिख रहा है, ओ से लेके ए तक दिख रहा है, इसके अंदर के गाइस क्या दिखेगा, जितना स्ट्रेस बढ़ेगा उतना ही स्ट्रेन बढ़ेगा, जितना स्ट्रेस बढ़ने वाला है उतना ही स्ट्रेन बढ़ने वाला है। इसीलिए यह लाइन ओ टू ए के बीच में हमें क्या दिखाई दे रहा है, स्ट्रेट लाइन दिखाई दे रहा है। अब देखो कुछ क्वेश्चन पूछूंगा और मेरे बताने से पहले ईमानदारी के साथ कमेंट में लिख देना stress is directly proportional to strain. चलो लिख दो, मैं नहीं बता रहा हूं, सबसे मैं बताऊंगा पर मेरे बोलने से पहले आप लिख दो फटाक से कमेंट में, stress is directly proportional to strain. ये मैंने पढ़ाया था, ये मैंने आप लोगों को बताया था अभी कुछ दिनों पहले, कुछ सदियों पहले ही बताया था। Stress is directly proportional to strain, ये किसकी प्रॉपर्टी है, ये किसका लॉ है, यह है हुक्स लॉ। हुक्स बाबा ने बताया था हुक्स लॉ। ओके, उसमें हमने ये पढ़ा था कि जितना हम स्ट्रेस बढ़ा रहे हैं उतना स्ट्रेन बढ़ रहा है। ये किसने बताया था, हुक्स ने बताया था। तो इसीलिए यहां लाइन कैसा स्ट्रेस है, ओके, दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, जितना स्ट्रेस बढ़ रहा है उतना ही स्ट्रेन बढ़ रहा है। तो ओ, ओ से लेके ए तक क्या हो रहा है, अब बस इतना लिखोगे stress is directly proportional to strain, और ये क्या है, हुक्स लॉ है। अब आगे गाइस मेरे अंदर और मस्ती, इतना तो रुकने वाला नहीं है। मैंने और इस वायर के अंदर और वेट अटैच किया। अब जैसे ही मैं वेट अटैच कर रहा हूं, अब मुझे जो दिख रहा है, मुझे ये दिख रहा है ए से लेके बी पॉइंट तक, मैंने वेट और अटैच किया तो पहला ये सीन आया कि वेट अटैच करने के बाद पहले क्या आ रहा था, जितना स्ट्रेस बढ़ रहा था उतना स्ट्रेन बढ़ रहा है, पर ए टू बी के बीच में अब वैसा नहीं होगा कि जितना स्ट्रेस बढ़ रहा है उतना स्ट्रेन बढ़ेगा, ऐसा नहीं होने वाला। बट गाइस ये होगा कि अगर मैं उस पे से वेट को रिलीज करूंगा तो अपने ओरिजिनल शेप में आ जाएगा। ओरिजिनल मतलब पहले जैसा पूरे का पूरा नहीं होगा, फिर भी ज्यादातर ओरिजिनल शेप में वो आ जाएगा। बट कहां तक, बी तक। अगर बी तक भी हम रुक जाते हैं, भाई मत मत ज्यादा वेट अटैच मत कर भाई, तो भाई अगर अगर एक्स्ट्रा भाई मान के एक्स्ट्रा वेट हटा देता है तो अपने ओरिजिनल शेप में आ जाएगा, बट पूरी तरह से नहीं, फिर भी 99, 95 टू बोल सकते हो 95 टू 97% अपने ओरिजिनल शेप में वो आ जाता है अप टू बी पॉइंट तक, क्योंकि अभी भी उसके अंदर इलास्टिक प्रॉपर्टी होती है। कहां से, ए टू बी तक। ए टू बी भी, भी अपने ओरिजिनल शेप में आ जाता है। बट गाइस बस एक चीज याद रखना, जितना स्ट्रेस बढ़ रहा है उतना स्ट्रेन यहां नहीं होता। अब गाइस मेरे अंदर मस्ती नहीं सर, मैं नहीं रुकने वाला हूं, मैंने और इस वायर के अंदर और वेट अटैच कर दिया, और जैसे ही मैंने वेट अटैच किया, अब ये जो बी टू सी पॉइंट दिख रहा है, ये बी टू जो सी पॉइंट दिख रहा है ना, ये हो गया भाई, देखो यहां लिखा हुआ है इलास्टिक लिमिट और yield point B to C, मतलब अगर बी से आगे पॉइंट बढ़ा तो भाई अब ये वापस रुकने वाला नहीं है, वापस आने वाला नहीं है। वापस आने वाला नहीं है मतलब कि जैसा हमारा पहला वायर था, पहले वायर था, वैसा वो वापस फिर से बनेगा नहीं। मतलब पहले हमारा जैसा रबड़ था वो वापस बनने वाला नहीं है, क्योंकि आफ्टर बी पॉइंट के बाद उसके अंदर जो प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है, पहले इलास्टिक प्रॉपर्टी थी, अब प्लास्टिक प्रॉपर्टी होगी, जिसको हम बोलते हैं प्लास्टिक बिहेवियर या परमानेंट सेट। ओके, तो बी टू सी के बीच में, बी के बाद अप टू सी पॉइंट तक जो चेंजेस आपको दिखाई देगा उसकी प्रॉपर्टी में चेंजेस क्या हो जाएगा, इलास्टिक प्रॉपर्टी किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, प्लास्टिक प्रॉपर्टी के अंदर, जिसको हम परमानेंट सेट या प्लास्टिक बिहेवियर बोल सकते हैं। मतलब वो आपको वापस जैसा पहले था वैसा बन नहीं सकता, क्योंकि आपने उसको बहुत ज्यादा प्रेशर दे दिया है, बहुत ज्यादा प्रेशर दे दिया, वापस वो अपने पुराने रास्ते पे नहीं आ सकता है। <laughs> अब गाइस मैं नहीं रुका, अब भी नहीं रुकने वाला हूं मैं, मैं रुकने वाला नहीं हूं। मैंने और प्रेशर दिया, मैंने और प्रेशर दिया, ये सेम स्टूडेंट्स के लिए भी है, समझ रहे हो ना, स्टूडेंट्स के लिए भी है, समझ सकते हो। तो और मैंने प्रेशर दिया, जैसे मैंने और प्रेशर दिया, अब मुझे क्या दिखाई देगा, आपके बुक में इतना ही दिया हुआ है तो मैं इसी बात करूंगा। Up to C to D तक मैं प्रेशर देते जा रहा हूं, प्रेशर देते जा रहा हूं। भाई एक टाइम ऐसा आएगा जिसको हम बोलते हैं फ्रैक्चर पॉइंट, और फ्रैक्चर पॉइंट पे क्या होगा, वायर दो पॉइंट में ब्रेक होके दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। क्योंकि देखोगे गाइस एक, एक सीन ऐसा हो जाएगा ना, एक, एक टाइम ऐसा हो जाएगा कि अगर मैं स्ट्रेस कम दे रहा हूं तो भी स्ट्रेन ज्यादा हो रहा है, मतलब ज्यादा वो ज्यादा लंबा हो रहा है, ज्यादा बढ़ रहा है, पहले और बढ़ता जा रहा है, और एक टाइम ऐसा आएगा कि वो जल्दी क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, जिस पॉइंट को हम बोलेंगे फ्रैक्चर पॉइंट। तो गाइस यहां दिखाई दिया।
ओ टू ए में हमें क्या दिखाई दिया, इलास्टिक बिहेवियर दिखाई दिया, वो तो हमने पहले ही देख लिया, stress is directly proportional strain. Then A to B में हमने देखा कि स्ट्रेस जितना होगा उतना स्ट्रेन नहीं होने वाला, पर वहां से वो अपने ओरिजिनल शेप में आ सकता है क्योंकि उसके अंदर अभी भी plastic property, elastic property, elastic, okay, elastic property जब होगा तो वो ओरिजिनल शेप में आ सकता है। अब बाई, मतलब अगर मैं वेट और अटैच करूं बी टू सी में, बी टू सी में अगर वेट और अटैच करूं तो अब वो किसमें कन्वर्ट हो चुका है, अब आप सभी को पता है प्लास्टिक प्रॉपर्टी में कन्वर्ट हो चुका है। और सी के बाद अगर मैं उसके अंदर और वेट अटैच करूं तो भाई कभी वो जिंदगी में कुछ और अटैच करने लायक नहीं रहेगा। तो ये हमारा स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व। तो भाई ये पूरी तरह से नोट्स इससे रिलेटेड चाहिए तो प्लीज कमेंट कर देना, आपको टेलीग्राम पे, टेलीग्राम और WhatsApp चैनल पे अपने आ जाएगा। तो चलो फटाफट फटाफट हम क्या करते हैं नेक्स्ट टॉपिक। तो हम बात कर लेते हैं कुछ प्रॉपर्टीज की। सबसे पहले इलास्टिक हाइस्टेरिसिस। इलास्टिक हाइस्टेरिसिस होता क्या है गाइस, सिंपल सी बात है, आप सभी को पता है कि जो स्ट्रेस होता है वो सबसे पहले होता है और स्ट्रेस के बाद then इसके अंदर बाद उसके अंदर चेंजेस आता है, उसके डायमेंशन में चेंजेस आता है। तो स्ट्रेस के बाद हमारा स्ट्रेन होता है और इसी प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं इलास्टिक हाइस्टेरिसिस। समझ में आया, क्लियर हो गया। स्ट्रेस के बाद स्ट्रेन होता है और इसी प्रॉपर्टी को, इसी प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं इलास्टिक हाइस्टेरिसिस। अब चलते हैं कुछ और प्रॉपर्टीज की हम बात करेंगे। ब्रिटल, ब्रिटल मतलब क्या होता है गाइस कि देखो अगर कोई ऐसा मटेरियल जिसको हमने छोड़ा और तुरंत वो टुकड़े टुकड़े में ब्रेक हो गया, जैसे ग्लास, ग्लास को मैं यहां से छोड़ूंगा तो टुकड़े टुकड़े में ब्रेक हो जाएगा, पर अगर ये प्लास्टिक को मैं छोड़ूंगा तो वह उस तरह से ब्रेक नहीं होगा जिस तरह से ग्लास ब्रेक होता है। तो उसके अंदर जो प्रॉपर्टी इसको ब्रिटल प्रॉपर्टी बोलते हैं। अब डक्टाइल की मैं बात करूंगा, ऐसा मटेरियल जिसमें से हम वायर निकाल सके उसको हम बोलते हैं डक्टाइल। वैसे मटेरियल को हम क्या बोलेंगे, डक्टाइल। वैसे प्रॉपर्टी को हम बोलेंगे डक्टाइल। मेलेबल की बात करूं तो मेलेबल मतलब मेलोडी नहीं, हाँ मेलेबल। मेलेबल मतलब क्या होता है कि जिस मटेरियल को हम हैमर से पीट पीट के क्या बना सके, पतरा बना सके, उसको हम बोलते हैं मेलेबल। जैसे गोल्ड के अंदर, गोल्ड को भी हम पीट पीट के पीट पीट सकते हैं तो गोल्ड हो गया, फिर इसके बाद यहाँ सिल्वर हो गया, ये सभी के अंदर जो प्रॉपर्टी होती है वो मेलेबल प्रॉपर्टी होती है। अब इलास्टोमर, इलास्टोमर मतलब गाइस कहने का मतलब क्या है कि ऐसा मटेरियल जिसके ऊपर हम कम स्ट्रेस देके भी स्ट्रेंथ ज्यादा क्रिएट कर सकते हैं, मतलब कम स्ट्रेस देके भी ज्यादा हम उसको चेंज कर सकते हैं, ऐसी प्रॉपर्टी को हम इलास्टोमर बोलते हैं। जैसे एग्जांपल अगर मैं देना चाहूं रबड़ के अंदर, रबड़ को कम स्ट्रेस दोगे तो भी उसका स्ट्रेंथ ज्यादा, मतलब वो ज्यादा चेंज होगा, स्ट्रेंथ ज्यादा चेंज होता हुआ दिखाई देगा। कम स्ट्रेस दे, कम स्ट्रेस देने पे भी स्ट्रेच ज्यादा होता है, ऐसी प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं इलास्टोमर। क्या बोलेंगे, इलास्टोमर। तो भाई ये हो गया टोटल प्रॉपर्टीज भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, यहाँ स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व भी मैंने एक्सप्लेन कर दिया। तो भाई इस वीडियो में हम देखने वाले हैं स्ट्रेन एनर्जी, और स्ट्रेन एनर्जी होता क्या है सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं। मान लो एक मैंने वायर लिया, ओके, मैंने एक वायर लिया, इस वायर को आप सभी को मैं बता रहा हूं। देखो सबसे पहले इसके पहले वाले टॉपिक में मैंने आप सभी को समझाया था कि पहला कंडीशन ये होता है कि वायर को अगर स्ट्रेच करोगे, फोर्स को रिमूव कर दोगे तो अपने ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाएगा। दूसरा कंडीशन ये होता है कि आप और फोर्स अगर दे रहे हो तो भाई एक ऐसा कंडीशन आ जाता है कि वायर अपने ओरिजिनल पोजीशन, ओरिजिनल शेप में आता नहीं है, ओके, क्योंकि उसके अंदर प्लास्टिसिटी आ जाती है, प्लास्टिक प्रॉपर्टी आ जाती है, इसलिए वो अपने ओरिजिनल पोजीशन पे आता नहीं है। अब गाइस ये वायर है, वायर है, ओके, अगर मैं इसको स्ट्रेच कर रहा हूं तो स्ट्रेच कर रहा हूं तो ये वायर के अंदर एक रीस्टोरिंग फोर्स होता है जो इसको रोकता है, भाई आजा मुझे जोड़ के, मुझे ज्यादा घींच मत, घींचेगा तो क्या हो जाएगा, मैं ब्रेक हो जाऊंगा। इसीलिए जो वायर को स्ट्रेच किया जाता है तो ये जो स्ट्रेच हो रहा है पार्ट, स्ट्रेच हो रहा है पार्ट, वो किसके अगेंस्ट वर्क करता है, रीस्टोरिंग फोर्स के अगेंस्ट वर्क करता है, मतलब इसके अगेंस्ट काम करना पड़ता है ना तो ही वो स्ट्रेच होगा। तो ये जो वायर है वो किसके अगेंस्ट वर्क कर रहा है, रीस्टोरिंग फोर्स के अगेंस्ट वर्क कर रहा है। तो और ये जो वर्क कर रहा है वो किस फॉर्म में स्टोर हो रहा है, वो इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में क्या हो रहा है, स्टोर हो रहा है। और इसी इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी को हम क्या बोलते हैं, स्ट्रेन एनर्जी बोलते हैं। आप सभी को समझ में आ गया होगा कि जो वायर, जो पार्ट स्ट्रेच हो रहा है वो किसके अगेंस्ट वर्क कर रहा है, रिस्टोरिंग फोर्स के अगेंस्ट वर्क कर रहा है। और जो इसके अंदर वर्क हो रहा है वो किस फॉर्म में स्टोर हो रहा है, इलास्टिक पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर हो रहा है जब हम उसको स्ट्रेच कर रहे हैं, और इसी को बोलते हैं हम स्ट्रेन एनर्जी। क्लियर? अब चलो आगे। सबसे पहली बात तो गाइस, ये वायर के जो लेंथ है, लेंथ को हमने कैपिटल एल लिया हुआ है, चेंज इन लेंथ को हमने स्मॉल एल लिया हुआ है, जो फोर्स लगा रहे हैं उसको एफ लिया हुआ है, और वायर, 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 वायर कितना मोटा है, मतलब एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन को हमने कैपिटल ए लिया हुआ है। इतनी चीजें क्लियर। अब चलो आ जाओ डेरिवेशन की तरफ। डेरिवेशन की तरफ हम बढ़ते हैं, पूरा ये ऊपर कर देते हैं इसको। चलो, यंग्स मॉडुलस क्या होता है? यंग्स मॉडुलस मैंने बताया था स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेंथ। तो स्ट्रेस का फॉर्मूला क्या था, फोर्स अपॉन एरिया, और स्ट्रेंथ का फॉर्मूला क्या था, change in length to original length. अब अगर यंग्स मॉडुलस को मैं और सिस्टमैटिक सॉल्व करूं तो गाइस क्या हो जाएगा, एफ, अगर मैं इसको चेंज करूं तो ऊपर वाला नीचे, नीचे वाला ऊपर चला जाता ना, F L upon A L. ये हो गया हमारा यंग्स मॉडुलस का कंप्लीट फॉर्मूला, ये ऑलरेडी आपको पता है। अब मुझे, क्योंकि इसके अंदर जो मैं लोड लगा रहा हूं जिसके कारण स्ट्रेच हो रहा है वो मुझे फाइंड करना पड़ेगा, तो एफ मतलब फोर्स फाइंड करना पड़ेगा, तो ये डिवाइड वाला यहाँ मल्टीप्लाई में चला जाएगा, Y A L upon capital L. Clear? अब गाइस देखो फिजिक्स के अंदर एक चीज है जो आपको समझना पड़ेगा, इसके अंदर कुछ बच्चे कंफ्यूज होते हैं क्योंकि आप इलेवंथ में इसलिए कंफ्यूज हो रहे हैं, आगे जाके ये चीजें क्लियर हो जाएगी, फिर भी मैं ट्राई करूंगा।
ये चेंज इन लेंथ, ये ओरिजिनल लेंथ है, ये चेंज इन लेंथ और ये जो मैंने स्ट्रेस दिया, जो लोड दिया जिसके कारण ये चेंज हुआ है वो है। बट फिजिक्स के अंदर हम हमेशा कंप्लीट ये इसके अंदर जो वर्क हुआ है इसके अगेंस्ट जो वर्क किया है, मतलब रिस्टोरिंग फोर्स के अगेंस्ट जो वर्क किया जिसके कारण इसके अंदर एनर्जी स्टोर हुई है, कौन सी स्ट्रेन एनर्जी, तो भाई ये जो वर्क इसके अगेंस्ट किया वो कंप्लीट वर्क हम पहले नहीं फाइंड करते, हम पहले ये फाइंड करते हैं कि इसके एक छोटे से पार्टिकल पे कितना वर्क हुआ होगा जब इसके अगेंस्ट इसने काम किया होगा, मतलब रिस्टोरिंग फोर्स के अगेंस्ट अगर इसने अपने आप को खींचना मतलब आगे बढ़ाने के लिए काम किया होगा तो छोटे से पार्टिकल में कितना वर्क हुआ होगा, सबसे पहले हम वो फाइंड करते हैं। तो जैसे हमें छोटू सा पार्टिकल का मिल गया, फिर इसके ऊपर हम इंटीग्रेशन लगा देते हैं तो हमें पता चल जाएगा कंप्लीट बॉडी में कितना वर्क हुआ है इसके अगेंस्ट। और वर्क मिल गया, वर्क मतलब ही क्या होता है मेरे दोस्त, एनर्जी। तो भाई तो इसीलिए हम वहां जो छोटू से पार्टिकल के फोर्स हम क्या लिखेंगे, एफ वाई ए, एंड छोटू से पार्टिकल ने जो डिस्प्लेसमेंट किया उसको हम लेंगे स्मॉल एक्स और कैपिटल एल। ये हो गया, इसको दे दो इक्वेशन नंबर वन क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आगे गाइस, अब देखो ध्यान से, देखो वर्क क्या होता है, work equal to force into displacement होता है। आप सभी को मैंने बताया कि एक छोटू से पार्टिकल है तो छोटे से पार्टिकल के डिस्प्लेसमेंट को हम क्या ले लेंगे, डीएक्स, ओके, क्योंकि वो छोटे से पार्टिकल पे हमें डेरिवेटिव अप्लाई करना पड़ेगा। एंड छोटू सा डिस्प्लेसमेंट हुआ है तो वर्क भी क्या होगा, छोटू सा, समझ में आ रहा है। अब गाइस फोर्स की वैल्यू कितनी है, वो छोटे से जगह पे जो फोर्स लगा है वो कितना है, Y A X D X, अरे sorry L, L into D X, clear. अब ये डेरिवेटिव। अब गाइस मुझे तो छोटे से जगह का फाइंड नहीं करना है, मुझे तो कंप्लीट वर्क फाइंड करना है ना, इसलिए मैं इस पे अप्लाई करूंगा इंटीग्रेशन। क्या अप्लाई करूंगा, इंटीग्रेशन। अब इंटीग्रेशन के टाइम मैं एक लिमिट भी अप्लाई करता हूं जिससे मुझे ये पता चले मुझे कहां से कहां तक का वर्क फाइंड करना है। तो मुझे कहां से कहां तक, स्टार्टिंग से लेके जहां तक चेंज हुआ है, मतलब जीरो टू लेके चेंज इन लेंथ जहां तक चेंज हुआ है वहां तक फाइंड करना है। अब जब भी गाइस इंटीग्रेशन, अब मैंने डेरिवेटिव लगा दिया, देन इंटीग्रेशन लगा दिया, जब इंटीग्रेशन और डेरिवेटिव को हटाऊंगा तो मुझे मिलेगा कैपिटल डब्ल्यू। कैपिटल डब्ल्यू मतलब अब कंप्लीट वर्क। तो पहले डेरिवेटिव देन इंटीग्रेशन लगाओ, फिर इंटीग्रेशन एंड डेरिवेटिव हटाओ, देन कंप्लीट वर्क हमें मिल जाएगा। अब गाइस यहां ध्यान दो, यहाँ वाई यंग्स मॉडुलस कांस्टेंट होता है, एरिया क्रॉस सेक्शन कांस्टेंट है, लेंथ जो है वो भी कांस्टेंट है क्योंकि वैसा ही है, ओरिजिनल लेंथ को ओरिजिनल लेंथ ही बोलेंगे हम, तो एल ये कांस्टेंट है। तो अंदर क्या बचा, जीरो टू एल, अंदर बचा हमारा x d x, x d x ये बचा। ओके, अब गाइस एक और मैं यहां आपको फॉर्मूला बता देता हूं, वैसे हो सकता है आप में से बहुत लोगों को पता हो।
अगर x raise to two d x है इंटीग्रेशन में तो इसका हो जाएगा x raise to three upon three. अगर x रेस टू टेन है तो x raise to eleven upon eleven, ऐसा हो जाएगा। ये इंटीग्रेशन का फॉर्मूला है, जो भी ऊपर पावर में दिया उसमें वन ऐड करो और उसी को उससे डिवाइड करो। तो यहाँ कुछ नहीं दिखाई दे रहा, मतलब कुछ नहीं दिखाई दे रहा, मतलब कितना वन है। ये क्या हो जाएगा, y A L integration zero to L, अरे इंटीग्रेशन अप्लाई कर रहा हूं ना, एक मिनट, जब इंटीग्रेशन का फॉर्मूला लिख रहा हूं तो इंटीग्रेशन हट जाएगा, तो कितना हो जाएगा इसका formula x raise to two upon two. मैंने बोला जितना पावर है, पावर में वन है तो वन और प्लस करो और उसी नंबर से नीचे डिवाइड कर दो, तो ये हो गया। और इस पे लिमिट जीरो टू एल कहां से कहां तक लगा दिया मैंने। अब गाइस मैंने ये तो कर दिया, ये तो कर दिया मैंने, अब मुझे क्या करना पड़ेगा, अब ये लिमिट अप्लाई करना पड़ेगा। लिमिट कैसे अप्लाई करते हैं, higher limit minus lower limit. W equal to, ये देखो ध्यान दो एकदम अच्छे से, ये क्या है हमारा x to two upon two, तो हम लिखेंगे वाई ए अपॉन एल, ध्यान दो अच्छे से, इसके जगह पे higher limit minus lower limit, तो x higher limit, higher x के जगह पे हायर लिमिट कौन है, L, L raise to two upon two minus lower limit कौन है, zero, zero to two upon two. अब गाइस देखो ये क्या हो जाएगा, आप सभी को पता है, देखो धीरे धीरे लिमिट अप्लाई, ये सब डेरिवेटिव इंटीग्रेशन सॉल्व करने लगोगे ना तो ये करोगे भी नहीं पार्ट, तो ये पार्ट साइड यहाँ क्या बचा, L raise to two upon two, ये बचा। अब गाइस थोड़ा इसमें मॉडिफिकेशन करते हैं हम, थोड़ा सा मॉडिफिकेशन, ज्यादा नहीं, ये टू को आगे ले लेता हूँ, वन बाय टू को आगे ले लिया मैंने, इनटू वाई ए, इसमें एल स्क्वायर है मतलब दो एल है, तो एक एल को मैंने ले लिया और नीचे एल, दो एल है और एक एल को मैंने अलग से रख दिया। देखो ये देखो एल स्क्वायर है तो दो एल है, एक एल को इधर ले लिया, एक एल को इधर कर लिया। ऐसा क्यों किया सर, इसका आंसर देखो मिल जाएगा अभी। ये पूरा हमारा पार्ट क्या है, एफ, ये देखो वाई एल अपॉन एल क्या होता है एफ, तो मैं इसके जगह पे डायरेक्ट क्या लिख सकता हूँ एफ, और आगे वाला ये एल, ये मिल गया मुझे कंप्लीट वर्क। और वर्क मतलब ही क्या होता है, एनर्जी होता है। तो मैं यहाँ थोड़ा एक बार, फोर्स मतलब क्या है, फोर्स मतलब लोड, जिस जो लोड मैंने लगाया है जिसके कारण क्या हुआ, चेंजेस हुआ, और एल मतलब change in length, change in length मतलब एक्सटेंशन, कितना वो एक्सटेंड हुआ, तो ये हो गया हमारा वर्क। अब वर्क मतलब ही क्या है, एनर्जी। अपने को तो स्ट्रेन एनर्जी फाइंड करना है, स्ट्रेन एनर्जी तो क्या होगा, one by two load into extension. Clear हो गया। ये स्ट्रेन एनर्जी का ये स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि इसके बाद हम करने वाले हैं कुछ कन्वर्जन जो न्यूमेरिकल्स में बहुत काम आता है और कभी-कभी डेरिवेशन में भी पूछा जाता है। ओके, अब चलो आगे, ये वाला पार्ट यहाँ तक रखता हूँ क्योंकि यहाँ तक काम है। अब गाइस एग्जाम में कभी-कभी हमें यह आता है, क्या आता है, strain energy per unit volume, ये फाइंड करने के लिए आता है। तो स्ट्रेन एनर्जी हमने अभी फाइंड किया, क्या था स्ट्रेन एनर्जी, ऊपर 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 देखो क्या था, हाँ पहले ये मैं हटा दूं। स्ट्रेन एनर्जी क्या था, देखो ध्यान से, इसको थोड़ा मैं नीचे लाऊं तो one by two force into length, one by two force into length, force one by two four, अच्छे से लिखता हूँ थोड़ा, strain energy one by two force into length, ये था। ओके, बट अगर एग्जाम में आता strain energy per unit volume तो क्या करो, बस वॉल्यूम को डिवाइड करो। और वॉल्यूम कैसे फाइंड करते हैं, वॉल्यूम कभी भी गाइस जब एरिया को ध्यान दो, एरिया को जब मैं लेंथ से मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे मिल जाएगा किसी भी जगह का वॉल्यूम मिल जाता है। तो वही सेम काम, वॉल्यूम कैसे फाइंड करेंगे, एरिया को लेंथ से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा। तो देखो वॉल्यूम निकालने के लिए एरिया इंटू लेंथ, वॉल्यूम का फॉर्मूला क्या लिख दिया, एरिया इंटू लेंथ। अब ये हो गया, हमें मिल गया strain energy per unit volume one by two force per unit area क्या होता है, स्ट्रेस होता है भाई, स्ट्रेस। और change in length to original length क्या होता है, स्ट्रेन होता है मेरे दोस्त। तो ये हो गया, एक और कन्वर्जन मिल गया। तो strain energy per unit volume क्या होता है, one by two into stress, stress into strain, ये हो गया एक। अब कभी कभी गाइस एक चीज और हमारे एग्जाम में आता है, ये सभी कन्वर्जन है, एक और आता है हमसे, आप सभी को पता है कि यंग्स मॉडुलस इक्वल टू क्या होता है, स्ट्रेस इनटू स्ट्रेन, यही होता है, होता है, होता है। अब देखो अगर मेरा मन करे कि नहीं मेरे को स्ट्रेस और स्ट्रेन दोनों नहीं चाहिए, मुझे दोनों में से एक ही चाहिए, तो अगर आपको बस स्ट्रेस चाहिए, मान लो आपको लाइफ में बस स्ट्रेस चाहिए, तो क्या करना पड़ेगा, स्ट्रेन को इसके साथ मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई, तो ये स्ट्रेस की वैल्यू हमें मिल गई, ये स्ट्रेस की वैल्यू मिल गई, स्ट्रेस की वैल्यू को यहां अगर मैं पुट करता हूं तो ये क्या हो जाएगा, strain energy upon volume one by two into stress, stress की जगह पे क्या है, वाई, वाई स्ट्रेस की जगह पे ध्यान से देखना, स्ट्रेस की जगह पे क्या आ गया, Y into strain, Y into strain, और एक स्ट्रेन ऑलरेडी पहले से ही था।
ओके, अब देखो ये कैसा हो गया, फिर ये कुछ कन्वर्जेंस है, तो ये कैसा हो गया, one by two, one by two Y strain into strain क्या हो जाएगा हमारा, स्ट्रेन का स्क्वायर। या तो आप इसको ऐसा भी लिख सकते हो, वाई ये हमारा स्ट्रेन का स्क्वायर अपॉन टू। ओके, ये हो गया हमारा strain energy per unit volume. Clear. अब गाइज अगर इसी को हमें, अगर ये है कि नहीं मुझे स्ट्रेन नहीं चाहिए, मुझे स्ट्रेन चाहिए ही नहीं, मुझे स्ट्रेस चाहिए, मुझे क्या चाहिए, स्ट्रेस। अभी मुझे देखो मैंने किसकी तरह चेंज किया है, मैंने किस, किसके जगह पे चेंज किया, मैंने स्ट्रेस के जगह पे चेंज किया है, स्ट्रेस के जगह पे। बट अगर आपको चेंज करना है स्ट्रेन के जगह पे तो कैसे हो जाएगा, ये फॉर्मूले को चेंज कर दो आप, strain equal stress upon Y. ये देखो स्ट्रेन की तरह चेंज हो गया। अब बस फॉर्मूले में strain energy per unit volume मैं फिर से लिख देता हूं पूरा, स्ट्रेस इनटू स्ट्रेन। अब देखो स्ट्रेस ऐसे ही रखो इनटू स्ट्रेन के जगह पे, स्ट्रेन के जगह पे क्या लिखेंगे, स्ट्रेस अपॉन वाई। तो ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा, one by two stress stress, stress का स्क्वायर का स्क्वायर अपॉन वाई। ये देखो दो कन्वर्जन मैंने बता दिया। पहला कन्वर्जन आप सभी को मिला Y strain square upon two, और दूसरा कन्वर्जन मिला one by two stress, stress raise to two upon Y. तो भाई अगर स्ट्रेन की तरह कन्वर्ट करना है तो ये वाला, और स्ट्रेस की तरह कन्वर्ट करना है तो वो वाला, ऐसे कन्वर्जन फैक्टर। तो दोनों चीजें मैंने आप लोगों को क्लियर कर दी। और एग्जाम में अगर आया तो भाई ये पूरा पूरा, अगर आपको बस ये है स्ट्रेन एनर्जी तो बस ऊपर तक ही फोर्स इनटू एक्सटेंशन, बस वहीं तक करना। पर अगर कन्वर्जन अगर आपको पूछा, आपको अगर ऐसा पूछा strain energy per unit volume, तो strain energy per unit volume वो भी गाइस यहीं तक होता है, स्ट्रेस इनटू स्ट्रेन। बट अगर आपको बाकी फॉर्म में चेंज करना है तो आप इस तरह से चेंजेस कर सकते हो। तो इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले फ्रिक्शन, तो फ्रिक्शन के टाइप्स देखने वाले हैं और दो टॉपिक है हार्डनेस और टफनेस, वो भी इसी में देखने वाले हैं। तो कुल मिला के बोलूं ये पूरा का पूरा चैप्टर आज क्या करने वाले हैं, खत्म करने वाले गाइस। और इसके साथ ही बस अपने दो ही चैप्टर बचेंगे, एक फोर्थ चैप्टर और एक सेवन चैप्टर, और बाकी पूरा फिजिक्स वन कंप्लीट। वहां फिजिक्स टू का भी बस दो या तीन चैप्टर बचे हैं भाई। वहां राहुल सर का भी चैप्टर फटाफट खत्म हो रहा था, फटाफट जाके प्रदीप गिरी इलेवन ट्वेल्थ अकेडमी और इस चैनल को अपना जितना हो सके उतना सपोर्ट दिखाओ। तो चलो देखते हैं फ्रिक्शन क्या होता है। फ्रिक्शन मतलब गाइस कि दो बॉडी एक दूसरे के कांटेक्ट में है और वो दोनों के कांटेक्ट के बीच में अपोजिंग फोर्स जनरेट हो रहा है। वो जो अपोजिंग फोर्स जनरेट होता है उन्होंने उसी को हम क्या बोलते हैं, फ्रिक्शन। मतलब क्या है सर थोड़ा बताओ।
ये मान लो एक बॉडी है और ये दूसरी बॉडी है, ये बॉडी आगे बढ़ना चाहता है और ये बॉडी इसको पीछे की तरफ खींच रहा है, मतलब रोक रहा है, भाई मत जा मत जा। तो भाई ये दोनों के बीच ये आगे जाना चाहता है और ये इसको खींच रहा है, मतलब ये आगे बढ़ना चाहता है वो उसको खींच रहा है पीछे की तरफ। दोनों के बीच में ये प्रोसेस करने के टाइम एक अपोजिंग फोर्स जनरेट होता है और इसी को हम बोलते हैं फ्रिक्शन। क्या बोलते हैं? फ्रिक्शन। समझ आ, फ्रिक्शन बहुत सारे टाइप्स के होते हैं। विदाउट फ्रिक्शन यार मैं ये जो आराम से घूम फिर पा रहा हूं ना आराम से, अगर मैं आपको बोलूं कि आप पूरा ऑयल डाल दो, पूरा का पूरा ऑयल डाल दो और बोलूं कि भाई इसमें ना एकदम मस्त चल के दिखा, पूरा भर दूं, मतलब ऑयल से पूरा भर दूं, तो भाई वो शक्तिमान ही होगा जो आराम से चल पाएगा। हम तो आराम से नहीं चल पाएंगे, समझ में आ रहा है? क्योंकि हमें चलने के लिए हमारे बॉडी के बीच, हमारे पैरों के बीच में और सरफेस के बीच में इंटरलॉकिंग होना जरूरी है, जो आगे हम समझने वाले। तो चलो आगे समझते हैं फटाफट। तो गाइस देखो फ्रिक्शन जनरेट कैसे होता है वो हम समझेंगे, क्योंकि कुछ चीजें बहुत अच्छी होती है। देखो गाइस क्या होता है कि अगर मैं किसी भी सरफेस को देखूं तो मुझे ऐसा लिखे दिखाई देगा ये एकदम प्लेन सरफेस है, पूरा स्मूथ सरफेस है, इसको रेगुलर सरफेस भी बोल सकते हैं। बट गाइस वही चीज अगर मैं माइक्रोस्कोप से देखूं तो मुझे पता चलेगा कि ज्यादातर चीजों में हिल्स और डेल्स होता है, मतलब गाइस रफ सरफेस होता है, और रफ सरफेस होने के वजह से ही हम आराम से चल पाते हैं। अगर मैं बोलूं कि नहीं यार मेरे इधर का जो रोड है ना एकदम चकाचक कर दूंगा, एकदम चमचमाता बना दूंगा, उसके अंदर उसके अंदर एक निशान भी नहीं पड़ना चाहिए, एक निशान भी नहीं होना चाहिए, मैं माइक्रोस्कोप से देखूं तो भी एकदम प्लेन मक्खन की तरह होना चाहिए। भाई मक्खन की तरह बना दोगे बाद में आप मक्खन की तरह आप हो जाओगे। समझ में आ रहा है? कहने का मतलब क्या है कि आपकी बाइक या कार और रोड सरफेस दोनों के बीच में इंटरलॉकिंग होना चाहिए। आप देखोगे आपके बाइक और कार के बीच में भी जो उसका टायर होता है वो स्मूथ नहीं होता, उसके अंदर हिल्स और डेल्स होता है, और रोड में भी हिल्स और डेल्स होता है, और दोनों के बीच में इंटरलॉकिंग की वजह से हमारी बाइक और हमारी कार आराम से क्या होती है, रोड सरफेस पर आराम से चल पाती है। और देखोगे अपने पैरों में भी देख के आओ, अपने पैरों में भी देखो, आपके पैरों में हिल्स और डेल्स है, और हिल्स और डेल्स होने के वजह से हमारे पैरों एंड सरफेस के बीच में इंटरलॉकिंग होता है और आराम से हम चल पाते हैं, दौड़ पाते हैं, घूम पाते हैं। समझ में आ रहा है? यही है इसी तरह, और मतलब इसी तरह से वहीं से अब दोनों के बीच इंटरलॉकिंग है। अब इंटरलॉकिंग कभी-कभी ज्यादा हो जाती है और वो चीजें आगे निकल नहीं पाती, तो वहां क्या जनरेट होता है, फ्रिक्शन जनरेट होता है। मान लो मैंने बोला हर चीजों का लिमिट है, मैंने बोला सरफेस को, रोड सरफेस को रफ रहना चाहिए, पर रफ मतलब बड़े-बड़े खड्डे नहीं होने चाहिए, नहीं तो फ्रिक्शन जो एक लिमिट से ज्यादा जब जो, जो, जो चीजें जनरेट होने लगती है ना, तो भाई वो सही नहीं होता। मैंने मैं एक बोला लिमिट में, लिमिट में हमारे का हमारे बाइक और कार के टायर के बीच में हिल्स और डेल्स भी होना चाहिए, और रोड सरफेस भी लिमिट में ही क्या होना चाहिए, रफ होना चाहिए। और रफ लिमिट में होने के कारण दोनों के बीच इंटरलॉकिंग होगा और आराम से चल पाएगा। कोई भी चीज लिमिट से ज्यादा होगा तो भाई वहां फ्रिक्शन ज्यादा जनरेट होगा, और फ्रिक्शन ज्यादा जनरेट होगा तो ज्यादा हीट जनरेट होगा, और हीट ज्यादा जनरेट होगा तो भाई जो चीज कांटेक्ट में आ रही है वो धीरे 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 क्या हो सकती है, खराब हो सकती है। तो चलो भाई इतनी सब कहानी मैंने बता दी। और एक चीज और मुझे बताना है कि जनरली फिजिक्स के अंदर दो बॉडी अगर कांटेक्ट में आ रही है, अगर दो सेम बॉडी कांटेक्ट में आ रही है, जैसे मान लो एक वाटर का लेयर दूसरे वाटर के लेयर के ऊपर मूव हो रहा है, तो दोनों सेम, दोनों बॉडी का जो मॉलिक्यूल्स है वो सेम है। इस समय जो फोर्स जनरेट होता है उसको हम कोहेसिव फोर्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कोहेसिव फोर्स। अगर सेम मॉलिक्यूल्स है या सेम मटेरियल है, उस समय जो फोर्स जनरेट हो रहा है उसको बोलेंगे कोहेसिव फोर्स। मान लो अब मैं दोनों सेम सरफेस है, दो सेम है ना, ये भी मसल है, ये भी मसल है, ये देखो, तो इस समय, इस समय भी जनरेट हो रहा है, तो ये कोहेसिव फोर्स बोल सकते हैं। और ऐसा जहां जो दो डिफरेंट है, मान लो यहां मैं एक, एक लकड़ी ले लूं या कुछ भी ले लूं और उसको रफ करूं, तो ये अलग बॉडी, ये अलग बॉडी, तो दोनों के बीच में जो जनरेट फोर्स होगा उसको बोलेंगे एडेसिव फोर्स। मतलब सेम मटेरियल, देन कौन सा फोर्स जनरेट होगा? कोहेसिव। डिफरेंट मटेरियल जो, देन जो फोर्स जनरेट होगा उसको बोलेंगे एडेसिव फोर्स। तो भाई इस तरह से फोर्सेस जनरेट होता है और फोर्सेस के बाद मैंने बता दिया इस तरह से फ्रिक्शन भी जनरेट होता है। अब चलते हैं आगे, टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन देखेंगे। अरे मेरे दोस्त, टाइप्स ऑफ फ्रिक्शन पता है कितने टाइप के होते हैं? आपके बुक के अकॉर्डिंग टोटल तीन फ्रिक्शन है, static friction, kinetic friction and rolling friction. बहुत सिंपल है, स्टैटिक फ्रिक्शन के ही नाम में ही काम छिपा हुआ। आप बोलोगे तो ये नोट्स मैं आपको दे दूंगा और बहुत आराम से आप खत्म कर दोगे, इतना प्यारा नोट्स बनाया। बट भाई ना दो दो रुपए भेज देना, कुछ मत भेजना, फ्री में मिलेगा। अपने टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना और कमेंट करना, तब कमेंट भर भर के होगा ना तो ये भेजूंगा। मुझे भी लगना चाहिए ना, मेरे अंदर भी वो जोश है ना, बच्चे बहुत एक्साइटेड है यार, मेरे, मैं जो हार्डवर्क कर रहा हूँ उसके लिए एक्साइटेड है। तो static friction, kinetic friction and rolling friction. अब स्टैटिक फ्रिक्शन क्या होता है? सिंपल सी बात है, देखो ये बॉडी है, ये इसके ऊपर मूव होना चाहता है, ये मूव होना चाहता है, पर नीचे वाली बॉडी इसको क्या कर रही है? अपोज कर रही है, रोक के रख रही है, रोक के रख रही है, नहीं तेरे को नहीं जाने दूंगा। तो एक बॉडी दूसरे बॉडी के ऊपर स्लाइड होना चाहता है, बट एक्चुअल स्लाइड होता है, but not sliding over the other, एक दूसरे के ऊपर स्लाइड नहीं हो रहा है, और उस समय जो फ्रिक्शन जनरेट होता है उसको बोलते हैं स्टैटिक फ्रिक्शन। अब काइनेटिक फ्रिक्शन की बात करूं तो एक बॉडी दूसरे बॉडी के ऊपर क्या होता है? स्लाइड हो जाता है, स्लाइड हो रहा है, तो इस समय स्लाइड हो रहा है मतलब मोशन हो रहा है, तो उस समय जो फ्रिक्शन जनरेट होता है उसको बोलते हैं काइनेटिक फ्रिक्शन। अब रोलिंग फ्रिक्शन की बात करूं तो मान लो ये बॉडी है, इसके ऊपर ये क्या हो रहा है? रोल्ड हो रहा है, रोल्ड हो रहा है, दिख रहा होगा, दिख रहा होगा, हाँ ये देखो, ये बॉडी एक इसके ऊपर क्या हो रहा है? रोल्ड हो रहा है, ऐसे रोल्ड हो रहा है, मतलब बस पॉइंट कॉन्टेक्ट है। ये दोनों में अगर हम देखेंगे तो दोनों में कंप्लीट बॉडी कॉन्टेक्ट था, कंप्लीट बॉडी कॉन्टेक्ट था, बट ये रोलिंग फ्रिक्शन के अंदर ओनली पॉइंट कॉन्टेक्ट होता है, इसलिए बोलते हैं कि सबसे कम फ्रिक्शन रोलिंग फ्रिक्शन के अंदर ही होता है, क्योंकि बॉडी कंप्लीट कॉन्टेक्ट में नहीं होता, सबसे कम पॉइंट कॉन्टेक्ट में होता है। तो one body rolled over the other, और उस समय जो फ्रिक्शन जनरेट होता है उसको हम बोलते हैं रोलिंग फ्रिक्शन। क्या बात है। अब चलो आगे बढ़ते हैं। तो तीन फ्रिक्शन हो गया, स्टैटिक मतलब रेस्ट में जो दो बॉडी है उस समय जो फ्रिक्शन जनरेट हो रहा है स्टैटिक फ्रिक्शन, काइनेटिक फ्रिक्शन मतलब एक बॉडी दूसरे बॉडी पे क्या हो रहा है, स्लाइड हो रहा है, उस समय जो फ्रिक्शन जनरेट हो रहा है वह काइनेटिक फ्रिक्शन। तीसरा रोलिंग फ्रिक्शन मतलब एक बॉडी दूसरे पे क्या हो रहा है, रोल्ड हो रहा है। चलो फटाक से अब law, law of static friction.
ये एग्जाम में आता है गाइस, बहुत अच्छा है। पर लॉ ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन के पहले मैं आपको दो चीजें समझा दूंगा। पहला limiting force of static friction और दूसरा सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स। ओके, क्या है, मान लो ये हमारी बॉडी है, ओके, ये एक बॉडी है और ये बॉडी इसके ऊपर स्लाइड होना चाहता है, समझ में, ये बॉडी इस पर स्लाइड होना चाहता है। तो भाई ये बॉडी जो है, ये बॉडी, ये इस, इस बॉडी के ऊपर ये स्लाइड होना चाहता है। अब इस बॉडी हर चीज का मतलब हर सबका एक लिमिट होता है कि भाई इतने तक ही रोक सकते, इससे ज्यादा मैं इसको रोक नहीं सकता हूं, मैं इतना ही समझा सकता हूं, इससे ज्यादा समझाऊंगा ना, इससे ज्यादा नहीं समझा सकता, वो घूमे फिरे कुछ भी करे, ऐसा सब डायलॉग तुमने सुना होगा। तो भाई इसका भी एक लिमिट है, मतलब ये कितना अपोज कर सकता है, मान लो थर्टी न्यूटन तक, मैक्सिमम थर्टी न्यूटन तक क्या कर सकता है, अपोज कर सकता है, रोक सकता है। अब एक चीज सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स क्या होता है, मान लो ये बॉडी ने थ्री न्यूटन फोर्स लगाया तो नीचे वाला अपने आप थ्री न्यूटन फोर्स लगा के इसको रोक लेगा, क्योंकि इसके पास इसका लास्ट लिमिट कितना रोकने का, थर्टी न्यूटन, थर्टी न्यूटन। अब इसने फाइव न्यूटन लगाया, भाई नीचे वाले ने भी फाइव न्यूटन लगा के रोक लिया, नहीं ये नहीं जाने दूंगा, अभी मेरे पास दम है। ऊपर वाले ने टेन न्यूटन लगाया, नीचे वाले ने भी टेन न्यूटन लगाया, अपने आप एडजस्ट हो रहा है, अपने आप एडजस्ट हो रहा है। ऊपर वाला बंदा खींच रहा है, ऊपर वाला बंदा क्या आ रहा है, इसको खींच रहा है, पर नीचे जो है वो अपने आप क्या कर रहा है, चीजों को एडजस्ट कर रहा है। एक मिनट, हाँ चलो ठीक है, इधर लिखते जाता हूँ कि टेन न्यूटन और ऊपर वाले में, ऊपर वाले ने मतलब कोई फोर्स लगाने के लिए टेन न्यूटन फोर्स लगाया, तो नीचे वाले ने भी आराम से अपोजिट मतलब अपोज, अपोज करने के लिए टेन न्यूटन फोर्स लगा दिया। अब उसको और गुस्सा है, उसने फिफ्टीन न्यूटन फोर्स लगाया, तो नीचे वाले ने भी अपने आप एडजस्ट करके फिफ्टीन न्यूटन फोर्स लगाया, क्योंकि देखो इक्वल एंड अपोजिट होना चाहिए तो ही रेस्ट में रहेगा, अगर कहीं कम ज्यादा हुआ तो बॉडी स्लाइड हो जाएगी, मतलब मूव हो जाएगा। तो इसीलिए इक्वल एंड अपोजिट, ये नहीं कि ज्यादा भी नहीं लगा रहा है कम भी नहीं लगा रहा है, जितना ऊपर वाला लगा रहा है उतना ये नीचे वाली बॉडी लगा रही है, इसीलिए बॉडी अभी भी रेस्ट में, ये अभी बॉडी क्या है रेस्ट में। अब आ रहा है वो the time, अभी भी इसने क्या किया, अब उसने 29 न्यूटन फोर्स लगाया तो नीचे वाले ने भी 29 न्यूटन फोर्स लगाया, सिंपल सी बात है, 29 न्यूटन फोर्स लगा। अब इसने 30 न्यूटन फोर्स लगाया, अब इसने भी नीचे वाले बॉडी ने भी 30 न्यूटन फोर्स लगाया। अब ये 30 न्यूटन इसका क्या हो गया, मैक्सिमम फोर्स हो गया, क्या हो गया, मैक्सिमम फोर्स हो गया, ऐसा बोल सकते हैं एफ मैक्स हो गया, समझ आए, एफ मैक्स। अब यहां देखो, the limiting force of static friction, F max, ये इसका लिमिट है, ये इसका लिमिट है, मतलब ये स्लाइड होने से जस्ट पहले। अब, अब अगर मैं यहां 31 न्यूटन लगा देता हूं तो भाई ये बॉडी क्या हो जाएगी, मूव हो जाएगी। तो स्लाइड होने से जस्ट पहले वाला जो फोर्स होता है वो एफ मैक्स होता है, मैक्सिमम फोर्स होता है, और उसी मैक्सिमम फोर्स को हम limiting force of static friction बोलते हैं। यहां तक इसका लिमिट है, 30 न्यूटन तक इसका लिमिट है, उससे ज्यादा फोर्स लगाओगे तो भैया वो आगे चला जाएगा। समझ में आ रहा है? तो बॉडी मूव होने से जस्ट पहले का जो फोर्स होता है वो एफ मैक्स होता है और उसी को हम बोलते हैं limiting force of static friction. उससे ज्यादा गया तो भाई गए हो। समझ में आया? तो ये मैंने क्लियर कर दिया, मैंने एक्सप्लेन भी कर दिया। और सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स क्यों बोला है वो भी मैंने बता दिया, क्योंकि बॉडी अपने आप क्या कर रहा है, अपने आप एडजस्ट कर रहा है। अब गाइस यहां छोटा सा limiting force of static friction is directly proportional to normal reaction. Body पे आप सभी को पता है नॉर्मल रिएक्शन, नॉर्मल रिएक्शन एक्ट होता है। समझ में आया? ऊपर की तरफ क्या एक्ट होता है, नॉर्मल रिएक्शन एक्ट होता है। तो force of static friction is directly proportional to normal reaction. जैसे ही मैं प्रोपोर्शनल के साइन को हटाऊंगा दो चीजें लगेगी, इक्वल और कांस्टेंट। यहां जो कांस्टेंट होता है उसको बोलते हैं कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन। इसको थोड़ा हम अच्छे से लिख दें। सो ये देखो, limiting force of static friction is directly proportional to normal reaction. जैसे ही हम प्रोपोर्शनल के साइन को हटाएंगे, यही तो अपना पहला लाइन है, जैसे ही प्रोपोर्शनल के साइन को हटाएंगे दो चीजें लगेगी, इक्वल और कांस्टेंट। यहां जो कांस्टेंट होगा वो होगा कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन, इसको क्या बोलेंगे, कोएफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन, और ये एन। ओके, ये हो गया। कभी कभी गाइस हमें एग्जाम में आता है coefficient of static friction define करने के लिए, तो बहुत सिंपल है, आराम से डिफाइन कर सकते हो। बस ये क्या आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा, तो ये क्या हो गया, coefficient of static friction is defined as it is a ratio of, it is a ratio of limiting force of static friction to normal reaction. हो गया एकदम आराम से। अब गाइस ये सभी लॉ है, ये दो, दो चीजें मैंने बता दी। अब तीसरा, हाँ तीस, तीसरा देख लो, मतलब दूसरा ही, मतलब ये पहला लॉ और ये दूसरा। दूसरे में क्या लिया हुआ है कि लिमिटिंग फोर्स ऑफ फ्रिक्शन किस पे इंडिपेंडेंट होता है, area between the surface in a contact. Area पे वो कितना एरिया कवर कर रहा है उस पे डिपेंडेंट नहीं होता, कौन से मतलब कितने सरफेस वो कांटेक्ट में है उस पे डिपेंड नहीं करता। देखो आराम से समझ लो, अगर ये इतना भी कांटेक्ट में है तो भी वो फोर्स लगाता रहेगा, वो फोर्स लगाता रहेगा। तो कितना एरिया और कितनी बॉडी कांटेक्ट में है वो उस पर डिपेंडेंट नहीं करता। तो किस पे डिपेंडेंट होता है, वो डिपेंडेंट होता है कि ये दोनों बॉडी का मटेरियल कौन सा है। तो depend upon the material in a contact and the nature of their. इसका ये दोनों, अब मान लो दो मैंने प्लास्टिक बॉडी ली है, दो मैंने वुड लिया हुआ है, तो दोनों का नेचर अलग अलग है। तो भाई कितना एरिया है वो मैटर नहीं करता, एरिया कम है ज्यादा है वो मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि वहां जो, जो हमने मतलब दो बॉडी कांटेक्ट में उन दोनों बॉडी का मटेरियल कौन सा है और उनका नेचर कैसा है, ये इस पे डिपेंड करता है। तो ये लॉ मैंने बता दिया, तो बस इतना लिख दो कि डिपेंडेंट किस पे है, It is independent of area between the surface in a contact and depend upon the material in a contact and the nature of their, uh, nature of their surfaces. Okay, clear. अब आगे लॉ ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन नहीं है यार, ये तो अभी तो पढ़ा लॉ ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा लॉ ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन। तो काइनेटिक फ्रिक्शन, अब देखो काइनेटिक फ्रिक्शन क्या है, force of kinetic friction is directly proportional to normal reaction. Same वैसा ही है, बस यहाँ काइनेटिक लगा दो। प्रोपोर्शनल के साइन को हटाओगे तो दो चीजें लगेगी, इक्वल और कांस्टेंट, और यहाँ जो कांस्टेंट होगा वो होगा coefficient of kinetic friction, okay, और साथ में नॉर्मल रिएक्शन, ये हो गया। अब गाइस अगर मुझे एग्जाम में कभी कभार आता है define coefficient of kinetic friction, तो कैसे डिफाइन करोगे, ये देखो, ये, ये, ये मल्टीप्लायर इक्वल के साइड का तो डिवाइड हो जाएगा, तो हो गया। It is the ratio of, it is coefficient of coefficient of kinetic friction is defined as it is the ratio of force of kinetic friction to normal reaction. Force of kinetic friction to normal reaction. यहां देखो डेफिनेशन भी लिखा है, force of kinetic friction to normal reaction. Clear? और गाइस ये यूनिटलेस होता है, यूनिटलेस एंड डायमेंशनलेस, मतलब इनके डायमेंशन, डायमेंशन नहीं है और यूनिट नहीं है। और ये देखो गाइस फिर से वही चीज, फोर्स ऑफ काइनेटिक फ्रिक्शन वैसे इंडिपेंडेंट ऑफ शेप, शेप पे डिपेंड नहीं करता, कैसा जो मटेरियल यूज हो रहा है उसका शेप कैसा है। अभी देखा था वही एरिया, एरिया को ही समझ सकते हो कि जो बॉडी हम यूज कर रहे हैं उस बॉडी का शेप कैसा है उस पर डिपेंड नहीं करता। किस पे डिपेंड करता है, depend upon the nature and material. बार बार वही चीज लगभग रिपीट हो रही है। अब चलते हैं गाइस अगला एडवांटेज ऑफ फ्रिक्शन। बहुत सारी चीजें मैंने पहले बता दी, मैं चाहता हूं कि दो चार आप भी बताओ। फ्रिक्शन को प्यार से और ध्यान से समझोगे तो चीजें क्लियर हो जाएगी। देखो आप सभी को पता है कि विदाउट फ्रिक्शन हम आराम से वॉक नहीं कर सकते, हम क्योंकि हमारी, हमारे बॉडी मतलब हमारे पैरों एंड सरफेस के बीच में इंटरलॉकिंग नहीं होगा तो भाई हम आराम से चल नहीं सकते, ये आपको पता है। इसके बाद गाइस अगर किसी भी चीज को मुझे पकड़ना है तो भी guys without, without, without friction के बिना वो अच्छे से मैं उसको होल्ड नहीं कर सकता। और गाइस अगर मैं बात करूं रोड पे, रोड की भी बात मैंने अभी की कि टायर एंड सरफेस को अगर आराम से टायर मतलब रोड के ऊपर अगर टायर को आराम से चलना है, मतलब अपने व्हीकल्स को आराम से चलना है, तो दोनों के बीच में इंटरलॉकिंग होना जरूरी है, तो वहां भी फ्रिक्शन बहुत जरूरी है। तो कुछ चीजें बहुत जरूरी होती है। इसके साथ ही गाइस अगर आपको ट्री पे ऊपर चढ़, चढ़ना है, ट्री के ऊपर, पेड़ के ऊपर चढ़ना है, तो भी गाइस क्या चाहिए, फ्रिक्शन चाहिए। तो कुछ एडवांटेज है और ये सभी नोट्स में मैंने आपको दिया हुआ है। और डिसएडवांटेज की बात करूं, देखो कोई चीज जब लिमिट से ज्यादा होने लगता है ना तो समझ लो फिर खराबी करता है। तो फ्रिक्शन क्या करता है, मोशन को अपोज करता है। सही बात है, एक बॉडी दूसरे बॉडी से आगे बढ़ना चाहता है तो ये क्या करता है, उसको रोकता है, अपोज करता है। समझ में आया?
और फ्रिक्शन हमें मतलब जब फ्रिक्शन ज्यादा होने लगे तो हीट और नॉइज जनरेट करता है। मान लो नीचे वाला बॉडी उसको जाने नहीं दे रहा है, नहीं जाने दे रहा है, ये ऊपर वाला ट्राई कर रहा है, तो दोनों के बीच में क्या जनरेट होगा, हीट जनरेट होगा। और कभी कभार बहुत ज्यादा तेजी से आवाज भी आता है, समझ में आया? तो और ऑटोमोबाइल इंजन के अंदर आप देखोगे ये सभी प्रॉब्लम बहुत बार दिखता है कि जब वहां ग्रीस और ऑयलिंग कम हो जाता है तो क्या होता है, वहां बहुत ज्यादा फ्रिक्शन जनरेट होने लगता है। फ्रिक्शन जनरेट होने के बहुत नॉइज आता है, बहुत हीट जनरेट होता है, और बहुत बार जो पार्ट्स होते हैं, मतलब जो व्हीकल्स के पार्ट्स होते हैं वो खराब होना स्टार्ट होता है। और इसके पीछे का भी रीजन क्या है, फ्रिक्शन। तो भाई सही रहे, लिमिट में रहे तो अच्छा, लिमिट से ज्यादा रहे तो चीजें खराब होना स्टार्ट। अब गाइस कैसे रिड्यूस करते हैं, आप सभी को पता है गाइस क्या करना है, लुब्रिकेंट, ऑयल, ग्रीस, ये सभी क्या करता है, फ्रिक्शन को कम करता है। वो दोनों बॉडी के बीच में ऑयल थोड़ा कर दो, ऑयलिंग कर दो, लुब्रिकेशन कर दो, ग्रीसिंग कर दो, जिसके कारण क्या होता है कि दोनों आपस में उतना ज्यादा, उतना ज्यादा क्या होता है, एक दूसरे के कांटेक्ट में नहीं रहते, और ज्यादा नहीं कांटेक्ट में रहने के कारण ज्यादा फ्रिक्शन जनरेट नहीं होता, क्योंकि बहुत ज्यादा कांटेक्ट में आना भी गलत है, और इसीलिए हम उसके ऊपर लुब्रिकेशन और ऑयलिंग करते हैं। जैसे जो बच्चे अगर जिम में जाते होंगे उन सभी को पता होगा कि भाई जब वहां जिम की मशीनों में ऑयलिंग ग्रीसिंग कम हो जाता है तो बहुत हार्ड चलता है वो, समझ, बहुत हार्ड, क्योंकि वो एक दूसरे के ऊपर चलना स्टार्ट होते हैं। तो इसलिए ऑयलिंग और ग्रीसिंग करने के बाद वो एकदम स्मूथ चलने लगता है, ज्यादा भी नहीं करना है, एकदम आराम से चलने लगेगा। तो और अगर, और अगर एक और मेथड है, अगर काइनेटिक फ्रिक्शन, काइनेटिक फ्रिक्शन मतलब कंप्लीट बॉडी, कंप्लीट बॉडी एक दूसरे के ऊपर क्या हो रही है, मूव हो रही है। तो अगर काइनेटिक फ्रिक्शन को हम रोलिंग फ्रिक्शन में कन्वर्ट करते हैं, बॉल बेयरिंग यूज करते हैं हम लोग, आपने देखा होगा व्हीकल के अंदर देखा होगा, किसने किसने देखा प्लीज कमेंट करो। तो अगर काइनेटिक फ्रिक्शन को हम रोलिंग फ्रिक्शन के अंदर कन्वर्ट करेंगे तो भी क्या होगा, जो, अ, फ्रिक्शन है वो रिड्यूस हो जाएगा, कम हो जाएगा। मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि रोलिंग फ्रिक्शन के अंदर सबसे कम क्या होता है, फ्रिक्शन जनरेट होता है। अब गाइस यहाँ फ्रिक्शन का पूरा पार्ट खत्म। एक छोटू सा पार्ट है हार्डनेस और टफनेस, हार्डनेस और टफनेस। और हार्डनेस क्या होता है, हार्डनेस की मैं बात करूं कि एस मतलब कि ऐसा बॉडी, ऐसा बॉडी जिसके अंदर स्टिफनेस है, बैंड होने से अपने आप को रोक पा रहा है, स्क्रैच उसके ऊपर स्क्रैच करने से रोक पा रहा है और कटिंग करने से रोक पा रहा है। बंद कर दो, बंद कर दो, ओके। और ऐसी बॉडी को हम बोलेंगे बहुत हार्ड है, उसके ऊपर आराम से स्क्रैचिंग नहीं हो पा रहा है, आराम से कटिंग नहीं हो पा रहा है, आराम से वो बैंड नहीं हो पा रहा है, क्योंकि वो इन चीजों के लिए रोक कर, रोक पाने में उसके अंदर मतलब वो स्ट्रेंथ है कि अपने आप को इन चीजों से रोक पा रहा है, बेंड होने से रोक पा रहा है, स्क्रैचिंग, कटिंग, ओके, स्टिफ, उसके अंदर स्टिफनेस है। ऐसी बॉडी को हम क्या बोलेंगे, हार्ड बोलेंगे, बहुत हार्ड, बहुत हार्ड, ओके। और अगर जो बॉडी हार्ड है उसके अंदर क्या होता है, देखो परमानेंट डिफॉर्मेशन, डिफॉर्मेशन आप सभी को पता है, उसका डायमेंशन चेंज हो जाना। तो जो भी बॉडी हार्ड होती है, अपने आप को रजिस्ट करती है, रोकती है। किससे रोकती है? परमानेंट डिफॉर्मेशन। जब भी हम उस पर लोड अप्लाई करते हैं कि भाई इसको ब्रेक करते, तोड़ते या इसकी बॉडी को हम चेंज करते, जैसा भी इसको, इसके ऊपर मैं लोड अप्लाई कर रहा हूँ, लोड अप्लाई कर रहा हूँ, तो ये जैसा है वैसा ही है, ये डिफॉर्म नहीं हो रहा है, मतलब इसका डायमेंशन चेंज नहीं हो रहा है। तो जब भी अगर मैं लोड अप्लाई करूं तो रजिस्ट करे, मतलब रोके, किसके लिए रोके? परमानेंट डिफॉर्मेशन। अपने डायमेंशन को चेंज होने से अगर रोक रहा है तो भी उसके अंदर समझ लो क्या है, हार्डनेस है। ओके, और अगर गाइस हार्डनेस ज्यादा है तो ग्रेटर रेजिस्टेंस टू डिफॉर्मेशन, मतलब डिफॉर्म करने से अपने आप को ज्यादा रोक पाएगा, मतलब चेंज होने से अपनी बॉडी को अगर ज्यादा हार्डनेस है तो अपनी बॉडी को चेंज होने से वो ज्यादा रोक सकता है, ज्यादा रोक सकता है। अगर कम हार्डनेस है तो भाई जल्दी नहीं रोक पाएगा और जल्दी वो ब्रेक हो जाएगा या उसकी बॉडी का स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा। बट अगर ज्यादा हार्डनेस है तो क्या कर पाएगा, greater resist to deformation, deform करने से अपने आप को क्या कर पाएगा, रेजिस्ट कर पाएगा। एग्जाम्पल है डायमंड। ओके, इतने पॉइंट से बस आपको लिखना है। अब इसके बाद आगे चलते हैं टफनेस। टफनेस मतलब क्या है गाइस कि अगर मैं किसी बॉडी के ऊपर फोर्स अप्लाई कर रहा हूं और अपने आप को फ्रैक्चर ब्रेक होने से अगर वो अपने आप को क्या हो रहा है, रोक पा रहा है, तो हम बोल सकते हैं वो टफनेस है, उस बॉडी के अंदर क्या टफनेस है। Ability of material to resist fracturing when a force is applied. जब उस पर फोर्स लगाते हैं तो अपने आप को फ्रैक्चर होने से अगर वो रेजिस्ट कर पा रहा है, रोक पा रहा है, तो हम बोल सकते हैं कि उसके अंदर क्या है, टफनेस है। जैसे बुलेट प्रूफ ग्लास की बात हम कर सकते हैं, वो हार्ड भी होता है और टफ भी होता है, ओके, बट स्ट्रांग नहीं होता बहुत ज्यादा, समझ में, हार्ड भी होता है, टफ भी होता है, बस स्ट्रांग नहीं होता, क्योंकि कभी ना कभी अभी आपने देखा होगा अपने जो सिंगर थे उनके उन नहीं उनके गाड़ियों पे तो था नहीं, नहीं नहीं वो तो उन्होंने उन्होंने थार लिया था। जैसे अभी बहुत सारे हीरो हैं जिनके पास जो गाड़ी है जिसके अंदर हम बुलेट प्रूफ गाड़ी यूज करते हैं, बट एक लिमिट तक ही ये क्या हो सकता है, उस पर रोका जाता है, तो हम बोल सकते हैं हार्ड है, टफ है, पर स्ट्रांग नहीं है। ड्रिल बिट्स भी हार्ड होता है, स्ट्रांग होता है और टफ होता है, समझ में, वो अपने आप को ब्रेक होने से, मतलब जब उस पर फोर्स लगता है, अपने फोर्स मतलब जब ड्रिलिंग, हम जब ड्रिलिंग करते हैं तो क्या होता है, वो बहुत हार्ड रहता है, उसका ड्रिल देखोगे तो बहुत ज्यादा हार्ड होता है, ऐसा नहीं कि ऐसे ऐसे तोड़ सकते हो या उसे फोर्स लगा के फ्रैक्चर कर सकते हो, उसका एक लिमिट होता है, इसलिए उसको हम हार्ड भी बोल सकते हैं, टफ भी बोल सकते हैं। तो भाई इतना पॉइंट है, यहाँ आपका पूरा का पूरा चैप्टर खत्म, पूरी की पूरी चीजें खत्म। अब इसके बाद आप कमेंट करके बताओगे हम कौन सा चैप्टर स्टार्ट करें, फोर स्टार्ट करें कि लास्ट वाला सेवन चैप्टर स्टार्ट करें, जो आप कमेंट करोगे वो चीजें हम स्टार्ट कर देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद दोस्तों।